नमस्कार दोस्तों, मैं jeet आप सबका Unacademy में वेलकम करता हूं। कैसे हैं आप लोग और कैसी चले आप लोग तैयारी? Welcome to all of you, good afternoon everyone. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सबकी पढ़ाई बढ़िया चल रही होगी। और मैं आपको बता दूं कि हमारे टॉप एजुकेटर आप लोगों के लिए न्यू बैच लेकर आते हैं। इसी क्रम में हमारे टॉप एजुकेटर 23 जून से आपके लिए न्यू बैच लेकर आ रहे हैं। यदि अभी तक आप हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो जुड़े हमारे साथ और इन सभी बैचों से अपनी तैयारी को बनाएं बेहद आसान। यदि मैं बात करूं हमारे टॉप एजुकेटर जो आपके लिए बैच लेकर आते हैं उनके बारे में, तो यहां पर welcome to all of you, सभी लोग आ जाइए, वीडियो को एक बार लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। हाँ, सबसे पहले यदि मैं बात करूं यहां पर हमारे टॉप एजुकेटर आप लोगों के लिए जो बैच लेकर आते हैं उनकी, तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए इंफॉर्मेशन है, 23 जून से हमारे टॉप एजुकेटर आपके लिए बैच लेकर आ रहे हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, यहां पर हम अपने प्लेटफॉर्म पे 30 प्लस बैच हर वीक लेकर आते हैं ताकि आपकी तैयारी बेहद आसान बनाई जा सके। 30 प्लस बैच और 300 क्लासेज हम पर डे आपको प्रोवाइड करते हैं। लगभग 300 क्लासेज हमारे प्लेटफॉर्म पे आपको हर दिन प्रोवाइड की जाती हैं और इतनी ज्यादा संख्या में क्लासेज इंडिया के किसी और प्लेटफॉर्म में कभी नहीं प्रोवाइड की जा सकती हैं। यदि मैं बात करूं 70 प्लस एजुकेटर हम आपकी तैयारी को आसान बना रहे होते हैं। 70 से ज्यादा एजुकेटर, चाहे जीएस की बात हो, चाहे रीजनिंग की बात हो, चाहे इंग्लिश की बात हो या आपके मैथ की बात हो, सभी विषयों के टॉप एजुकेटर हमारी तैयारी आपके लिए यहां पर जुड़े हुए हैं और आपकी तैयारी को आसान बनाते हैं। तो यदि आपने अभी तक Unacademy इनरोल नहीं किया है तो इनरोल करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं, अपनी तैयारी को आसान बना सकते हैं। यदि मैं बात करूं ऑल स्टार बैच, ये बेहद ही खास बैच है, सभी Unacademy के टॉप एजुकेटर इस बैच में पढ़ा रहे हैं। आप इस बैच को इनरोल कर लें और इनरोल करते समय याद रखना है आपको, बशर्ते यहां पर मैं फिर से आपको एक बार दोहरा रहा हूं कि रेफरल कोड आप यहां पर G10 अप्लाई करना ना भूलें। यदि आप इस बैच को इनरोल करते हैं रेफरल कोड G10 के साथ तो आपको बहुत से फायदे मिलने वाले हैं। जैसे सबसे पहला फायदा इस समय जो स्पेशल फायदा है, 1 ईयर पर आपका यहां पर टू फोर मंथ एक्स्ट्रा और 2 ईयर पे भी 4 मंथ एक्स्ट्रा आपको सबसे मिल रहा है। साथ ही साथ आप इस कोड को अप्लाई करते हैं, G10 कोड को अप्लाई करते हैं तो आपको यहां पर डिस्काउंट भी मिलेगा। तो 1 ईयर पर 2 ईयर भी मिलेगा, G10 कोड के साथ आपको डिस्काउंट भी मिलेगा, साथ ही साथ आपको previous year question with solution भी मिलेंगे। तो अप्लाई करना ना भूलें रेफरल कोड G10। क्लियर। वहीं पर हमारे द्वारा आपके लिए सीईटी ब्रह्मास्त्र बैच भी लाया गया। ये ब्रह्मास्त्र बैच अभी से ही हमारे प्लेटफॉर्म में सीईटी एग्जाम की तैयारी को आसान बनाने के लिए सभी top educator all government exam का सिलेबस कवर कर रहे हैं, चाहे SSC हो, bank हो, रेलवे हो, सभी एग्जाम के लिए यहां पर हम सिलेबस कवर कर रहे हैं। तो यदि अभी तक आपने इस बैच को भी इनरोल नहीं किया तो इनरोल करें, हमारे साथ जुड़ें और अपनी तैयारी को बनाएं बेहद आसान। वहीं पर यदि मैं बात करूं इस बैच के अलावा हम आपके लिए लेकर आए 1000 सिलेक्शन का संकल्प। हमारी वाईफाई की टीम के द्वारा 1000 सिलेक्शन का संकल्प बैच लेकर आया गया है। इस बैच को यदि अभी तक आपने इनरोल नहीं किया है तो इनरोल कर लें और इनरोल करने के साथ ही आपको यहां पर मिलेगा सभी बैचों में क्लास करने का मौका। यदि आप किसी भी एक बैच को इनरोल करते हैं, याद रखना रेफरल कोड G10 के साथ J double E T वन जीरो jeet ten, ठीक है। इस कोड के साथ यदि आप किसी भी बैच को एनरोल करते हैं तो आपको सभी एजुकेटर की ए टू जेड क्लास और सभी बैच आपको एक्सेस करने को मिलेंगे। तो अप्लाई करना नहीं भूलना है, रेफरल कोड जी टेन। वहीं पर सफलता बैच, सफलता बैच भी हमारी वाईफाई की टीम के द्वारा लाया गया बैच है। ये बैच भी आपका ट्वेंटी थर्ड जून से स्टार्ट हो रहा है। तो यदि अभी तक आपने एनरोल नहीं किया तो आप इस बैच को भी एनरोल करके अपनी तैयारी को बेहद आसान बना सकते हैं। यदि मैं बात करूं इसके अलावा यहां पर कंप्लीट रिवीजन बैच भी हमारी टीम के द्वारा लाया गया है। दो टॉप एजुकेटर हैं, यहां पर सभी सब्जेक्ट वन ईयर कंप्लीट करने वाले हैं। ये पूरा एक इनका कोर्स है, तो आप इसको भी इनरोल करें। इनरोल करते समय रेफरल कोड जी टेन अप्लाई करना ना भूलें। वहीं पर आपको पता है अभिनय सर का, जो आपके फेमस एजुकेटर हैं, इनका भी एक कंप्लीट रिवीजन बैच आया है, तो आप इसको भी इनरोल करें। और इनरोल करते समय आप ध्यान दें, ठीक है, यहां पर जी टेन अप्लाई करना ना भूलें। रेफरल कोड जी टेन अप्लाई करके आप इस बैच को इनरोल कर सकते हैं। यदि आप इस बैच को इनरोल करते हैं तो पहली बात आपकी मैथ की समस्या खत्म होगी, साथ ही साथ आप Unacademy में जुड़ेंगे और Unacademy के सभी एजुकेटर की, चाहे इंग्लिश की हो, चाहे रीजनिंग के हो, चाहे जीएस के हो, सभी एजुकेटर की A to Z class access कर सकते हैं। और आप इनको जानते हैं, मैथ के टॉप एजुकेटर हैं, ठीक है, तो आप समझते ही हैं इनके साथ जुड़ने के साथ आपकी तैयारी कितनी आसान होने वाली है। वहीं पर आखिरी पड़ाव बैच, ठीक है, crack SSC CGL, crack MTS exam, ये सभी बैच आपके लिए खास है। वहीं पर फाउंडेशन, लक्ष्य SSC सीपीओ, इन सभी बैचेज को आप इनरोल करें। और इनरोल करते समय यहां पर आपको डायलॉग बॉक्स में जो कोड फिल करना है उसका नाम है जी टेन, ठीक है, आप इस कोड को जरूर फिल करें। ठीक है साहब, इस समय आपको मैं बता दूं एक और इंफॉर्मेशन है मेरे पास कि बहुत ही जल्दी Unacademy के प्राइस बढ़ने वाले हैं, तो यदि उसके पहले ही आपको Unacademy इनरोल करना चाहिए, हमारे साथ जुड़ जाना चाहिए, क्योंकि प्राइस बढ़े और आप एक्स्ट्रा पे करें तो मुझे नहीं लगता कि मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं यहां पर कि जो कि जो 24 मंथ का अमाउंट है ये बढ़ने वाला है। ये पहले अभी आपका सेवन एट डबल जीरो है, यदि आप यहां पर रेफरल कोड जी टेन लगाते हैं तो ये अमाउंट और भी कम हो जाता है। तो ये जो अमाउंट है यहां पर सुने, ये बढ़ने वाला है, बहुत ही जल्दी प्राइस बढ़ने वाले हैं, तो उसके पहले ही आप इस बैच को एनरोल कर लें। क्लियर साहब, कोई दिक्कत यहां पे? अगला इंपॉर्टेंट क्लियर। अब यहां पर मैं बात करूं कि हम हर संडे को एक कॉम्बैट भी पार्टिसिपेट करवाते हैं। यदि आप अभी तक हमारे कॉम्बैट में पार्टिसिपेट नहीं किए तो इस बार कल संडे है, ठीक बारह बजे हमारा कॉम्बैट होगा, आप इसमें पार्टिसिपेट करें। इस कॉम्बैट में पार्टिसिपेट कर करके आप अच्छा प्रदर्शन करें और आपको जो पढ़ाई में समस्याएं या किसी कारण से आप Unacademy Subscription नहीं ले पा रहे हैं तो आपको निःशुल्क मिलेगा। तो यहां पर आपको इस कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करना है और कॉम्बैट में एक करोड़ रुपए का यहां पर इनाम भी है और रेफरल कोड आप जी टेन के साथ या अनलॉक कोड जी टेन के साथ आप इस कॉम्बैट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो कल ठीक बारह बजे इस महायुद्ध में जरूर आप भागीदार हो ताकि आपको पढ़ाई में कोई डिस्टर्बेंस ना हो। यदि आप Unacademy सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इस तरीके का आपके लैपटॉप मोबाइल में डायलॉग बॉक्स आता है और उस डायलॉग बॉक्स में आपको ध्यान देना होता है। यहां पर एक नीचे बॉक्स होता है, ध्यान दे रहे हैं यहां पर, और यहां पर हैव ए रेफरल कोड आपको फिल करना होता है और यहां पर आपको रेफरल कोड फिल करना है। यहां पर ध्यान दे लें जी टेन।
J double E T one zero. आप इस कोड को अप्लाई करेंगे, यहां पर कोई अन्य कोड होगा आप हटाएं, रिमूव करें, और यहां पर आपको सबसे पहले क्या मिलेगा, डिस्काउंट मिलेगा। सबसे पहला पॉइंट यहां पर जैसे ही आप कोड अप्लाई करेंगे तो आपका टोटल अमाउंट जो है वो रिडीम हो जाएगा, डिस्काउंट हो जाएगा। प्लस यहां पर यदि आप वन ईयर का ले रहे हैं Subscription तो आपको फोर मंथ एक्स्ट्रा मिलेगा, मतलब यहां पर बारह महीने की जगह आपको सोलह महीने का Subscription मिलने वाला है। वहीं पर आपका प्लस टू ईयर पर आपका फोर मंथ एक्स्ट्रा मिलेगा, मतलब टू ईयर आपका ट्वेंटी एट मंथ का हो जाएगा। बशर्ते ध्यान देना है रेफरल कोड G ten fill करना है। आप ये रेफरल कोड सिर्फ Unacademy में SSC के अलावा भी किसी भी exam की तैयारी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। तो अप्लाई करना ना भूलें इस कोड को। चलिए शुरू करते हैं आज का session. चलिएगा शुरू करते हैं। सभी लोग मेरे नाम से परिचित होंगे। मेरा नाम है Jitendra Kumar, मैं आपके जीएस का एजुकेटर हूं। मेरे plus courses Indian history, geography, polity, economy, science, current affair available हैं। मेरा CURRENT AFFAIR का 360 प्रोग्राम है, आप उसके साथ जरूर जुड़ें, उसको जरूर देखें। बहुत ही मैंने बेहतरीन ढंग से उस कोर्स को कंप्लीट कर रहा हूं रात दस बजे, तो आप जुड़ सकते हैं। यहां पर पहला क्वेश्चन आज का राइट आंसर दें आप लोग। आज का पहला सवाल आपके लिए, राइट आंसर दें। सनी बेटा एक्चुअली में न्यू बैच आने थे तो मुझे थोड़ा सा बताना था, इसलिए मैंने थोड़ा ज्यादा टाइम ले लिया। अब कोई नहीं, आप राइट आंसर दें। आज का पहला सवाल, एक्चुअली में बैच आजकल ज्यादा आ रहे हैं, सभी बैच के बारे में बताना होता है, तो मैंने इसी वजह से लंबा हो गया। राइट आंसर दें। Who has been appointed the finance secretary by the appointment, ठीक है, committee of the cabinet. Cabinet committee के द्वारा अभी हाल ही में वित्त सचिव नियुक्त किए गए हैं, उनका नाम बताएं। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, राइट आंसर दें। अभी हाल ही में नए फाइनेंस सेक्रेटरी नियुक्त हुए हैं, अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम बताएं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके करंट का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और वित्त सचिव जो होते हैं, जो फाइनेंस सेक्रेटरी होते हैं, वो एक पावरफुल पोस्ट होती है, तो राइट आंसर दें। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, ठीक है प्रियांशु। तो यहां पर देखो, यहां पर याद रखना टीवी सोमनाथन। अब मैं यहां पर एक छोटा सा प्रश्न करूंगा। अभी हाल ही में हमारे देश में ये तो आपके फाइनेंस सेक्रेटरी हो गए, देखो ये वित्त सचिव हैं। अब मैं यहां पर यदि आज छोटा सा क्वेश्चन करूं कि जो हमारे रेवेन्यू सेक्रेटरी है उनका नाम क्या है, बताएं। रेवेन्यू सेक्रेटरी का क्या नाम है, प्लीज आंसर दें। ये भी नए अपॉइंट हुए हैं। हमारे जो यहां पर रेवेन्यू सेक्रेटरी हैं उनका नाम क्या है, राजस्व सचिव हैं उनका नाम क्या है, राइट आंसर दें, राइट आंसर दें। रेवेन्यू सेक्रेटरी जो है उनका नाम बताएं। हमारे जो रेवेन्यू सेक्रेटरी हैं उनका नाम बताएं, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आते हैं, तो राइट आंसर दें। तरुण बजाज, बिल्कुल सही, यहां पर याद रखना है आपको। इसके अलावा ये दोनों अपॉइंटमेंट इंपॉर्टेंट है। तरुण बजाज का नाम, तरुण बजाज इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको तरुण बजाज। और यदि आपसे यहीं पर मैं प्रश्न कर दूं एक छोटा सा और, कि अभी हाल ही में डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर के, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर के नए सेक्रेटरी अपॉइंट किए गए हैं, उनका क्या नाम है, प्लीज कमेंट में आंसर दें। कुछ ही लोग आंसर दे रहे हैं, कुछ लोग नहीं दे रहे हैं। तो देखिए रेवेन्यू सेक्रेटरी एक अलग बॉडी होती है, ठीक है, रेवेन्यू को लेकर के, राजस्व को लेकर के। ये फाइनेंस सेक्रेटरी है टीवी सोमनाथन, टीवी सोमनाथन। और यहां पर डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर जो हमारा बजट बनाता है, एनुअल बजट जो हमारा बनता है, जो भारत सरकार का बजट नहीं होता, बजट है या इकोनॉमिक सर्वे है, ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर बनाता है। इसके सेक्रेटरी कौन है, तो राइट आंसर दें।
हाँ, ये CURRENT AFFAIRS के ही बहुत ही प्यारे क्वेश्चन है जो आपके निश्चित तौर पे exam पे आएंगे, वो सवाल जो आपके exam में आने ही हैं। राइट आंसर दें यहां पर। हाँ ठीक है गुलशन बाबू, मैंने पढ़ लिया सर, करंट की सीरीज लाइए प्लीज फ्री क्लास में भी। ओके ओके, मैं फ्री क्लास में भी ले आऊंगा, लेकिन आप इसका आंसर दें, ठीक है। आपको यहां पर याद रखना है, यहां पर इनका नाम है अजय सेठ। देखिए ये देखिए राइट आंसर इसका क्या होगा, अजय सेठ। यदि आपसे कहा जाए अभी हाल ही में जो हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है उसमें तीन सेक्रेटरी बनाए गए, एक तरुण बजाज, दूसरे यहां पे अजय सेठ और तीसरे यहां पर आपको टीवी सोमनाथन। तीनों का नाम याद रखना है, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीन नए सेक्रेटरी बनाए गए हैं, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर के अजय सेठ, तरुण बजाज रेवेन्यू सेक्रेटरी और यहां पर मैंने बताया फाइनेंस सेक्रेटरी टीवी सोमनाथन। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न ध्यान दें, राइट आंसर दें। निम्न में से कौन सा हमारा आईआईटी है, ठीक है, इनमें से which of the following IIT has developed, ठीक है, जीवन वायु ए डिवाइस, एक जीवन वायु नाम का डिवाइस बनाया जिससे आपको जो ऑक्सीजन की समस्या होती थी उससे काफी ब्रीदिंग प्रॉब्लम सॉल्व होगी। जीवन वायु डिवाइस किस अभी आईआईटी ने डेवलप किया है? राइट आंसर दें, राइट आंसर दें। जीवन वायु नाम का अभी हाल ही में डिवाइस जो बनाया गया है किस आईआईटी के द्वारा डेवलप किया गया है? राइट आंसर दें। सुधांशु रंजन प्रिंस, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करते रहें, ठीक है। आपको मैं बहुत ही बेहतरीन सवाल और जो आपके exam में आने जरूरी हैं ऐसे क्वेश्चंस आपको कराऊंगा। इसका राइट आंसर दें, बिल्कुल सही, आईआईटी रोपड़। और आईआईटी रोपड़ कहां पड़ता है? यदि आपसे पूछा जाए रोपड़ कहां पड़ता है तो रोपड़ वेटलैंड हो, रोपड़ लेक हो, ये सारे के सारे पंजाब में पड़ते हैं। आईआईटी रोपड़ जो है यहां पर अभी हाल ही में जीवन वायु नाम का एक डिवाइस जो है, इंपॉर्टेंट है ये बेटा, ठीक है, जीवन वायु नाम का डिवाइस जो है खास करके कोविड नाइनटीन पेशेंट को, खास करके जो सफरिंग कर रहे हैं ब्रीदिंग प्रॉब्लम में, उनके लिए ये डेवलप किया गया। अगला प्यारा प्रश्न यहां पर ध्यान दें, कलर चेंज करता हूं थोड़ा सा, मैं एक्चुअली मैं प्रैक्टिस करता हूं, कौन सा कलर इस पे कॉम्बिनेशन सही रहेगा, ब्लू लेता हूं, चलो स्काई ब्लू, चलो राइट आंसर दें। Which country has announced the plan to develop global pandemic radar identify COVID-19 variant? अभी जो हाल ही में कोविड नाइनटीन के जो वेरिएंट हैं उनको पता लगाने के लिए दुनिया का पहला देश जिसने राडार डेवलप किया है, राइट आंसर दें। जरूर जरूर गुलशन 360 में ले आऊंगा यहां पर, राइट आंसर दें, राइट आंसर दें। बहुत ही प्यारा सवाल है, उम्मीद करता हूं इस प्रश्न का सही उत्तर देंगे आप लोग। बिल्कुल सही, यूनाइटेड किंगडम, बिल्कुल सही। और यदि आपसे छोटा सा प्रश्न यहां पर करूं, यूके में इस समय जो पीएम है उनका नाम क्या है और जो यहां की महारानी है जिनको आप लोग क्वीन बोलते हैं वो कौन, उनका नाम क्या है? क्वीन यहां पर कौन क्या है, जो यहां पर महारानी है उनका नाम भी बताएं। देखिए कई बार ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि जो लंदन है, ये कलर नहीं चल रहा यार, दूसरा कलर लेना पड़ेगा।
ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए बताइए यहां पर क्वीन जो है उनका नाम क्या है? क्वीन जो है उनका नाम क्या है? बिल्कुल सही, यहां के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, पीएम जो है बिल्कुल नाम सही बता रहे हैं, बोरिस जॉनसन, ठीक है, बोरिस जॉनसन, ठीक है, जॉनसन। अब मैं यहां पर जो क्वीन है उनका नाम बताएं तो यहां पर जो ब्रिटिश महारानी है उनका नाम कोई बता रहा है? एलिजाबेथ कौन है, फर्स्ट की सेकंड? बिल्कुल सही, एलिजाबेथ सेकंड। बेटा यहां पर यही लोग गलत कर रहे हैं, एलिजाबेथ सेकंड है, एलिजाबेथ सेकंड, ठीक है, आपको याद रखना एलिजाबेथ सेकंड है। अच्छा, जब हमारे यहाँ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी उस समय ब्रिटेन की महारानी कौन थी, जिन्होंने आपको बता दें 1600 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत की व्यापार की अनुमति दी थी, उस महारानी का नाम बताएं। एक्चुअली में कलर का कॉम्बिनेशन क्या, थोड़ा सा कैमरे को भी सेटिंग चेंज करना है, मैं आज टीम से बोल करके कराता हूं, ठीक है, क्योंकि ये पिंक लिख रहा हूं मैं जबकि रेड लिखता हूं, ठीक है, डार्क रेड से लिख रहा हूं, मैं ही दूसरे कलर का दिखने लगता हूं। कोई नहीं, हो जाएगा, सही हो जाएगा। उस समय कौन थी? एलिजाबेथ फर्स्ट थी, बिल्कुल सही। अगला important, by which authority has young warrior movement, अभी हाल ही में किस अथॉरिटी ने यंग वॉरियर मूवमेंट स्टार्ट किया है? बहुत ही प्यारा करंट का क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन मई और जून के हैं, जिसमें ज्यादातर जून के क्वेश्चन है, मई के दो क्वेश्चन है। राइट आंसर दें। अभी हाल ही में यंग वॉरियर मूवमेंट जो है किस संस्थान ने स्टार्ट किया है? यंग वॉरियर मूवमेंट खास करके कोविड नाइनटीन की समस्या से निपटने के लिए, तो राइट आंसर दें, राइट आंसर दें। बहुत ही प्यारा सवाल है और आपसे उम्मीद करता हूं इस प्रश्न का सही उत्तर सभी लोग देंगे और जल्दी से आ जाया करें। एक्चुअली देखना क्लास के आखिरी तक सब आएंगे, अभी देखना जैसे कुछ क्लास लंबी हो जाती है तब सब आते हैं। राइट आंसर दें। बिल्कुल गलत बेटा, सभी लोग गलत दे रहे हैं। यहां पर आंसर सीबीएसई ने शुरू किया है। ये मूवमेंट किसने शुरू किया है? सीबीएसई ने शुरू किया है। जो आपका सीबीएसई जो है ना उसने शुरू किया है, सीबीएसई ने इस इसको शुरू किया है। यंग वॉरियर मूवमेंट, खास करके यंग वॉरियर जो पता है सीबीएसई में इस मूवमेंट को शुरू किया है। याद रखना है कि कोविड नाइनटीन की समस्या से निपटने के लिए अभी हाल ही में किस संस्थान ने यंग वॉरियर मूवमेंट स्टार्ट किया है, तो याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सीबीएसई ने इस आंदोलन को शुरू किया है। अगला प्यारा प्रश्न ध्यान दें, अगला प्यारा प्रश्न यहां पर ध्यान दें, ठीक है, when when is the world day of for, ठीक है, safety and health at work. ये एक नया डे है, इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड डे फॉर सेफ्टी, ठीक है, एंड हेल्थ। देखिए सेफ्टी और हेल्थ को लेकर है, एट वर्क। आप लोग राइट आंसर दें इस डे का, इस डे को कब सेलिब्रेट किया जाता है? वर्ल्ड डे फॉर सेफ्टी, ठीक है, एंड हेल्थ एट वर्क, इस डे का बताएं, राइट आंसर दें।
बिल्कुल सही, 28 अप्रैल। ये बेटा इंपॉर्टेंट डे है बेटा अप्रैल का। आपको पता है 25 अप्रैल को कौन सा डे होता है? कोई भी बताएगा मुझे तो इंपॉर्टेंट डे है, आपको पता है मलेरिया डे होता है। मलेरिया डे के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। यहीं पर मैंने आपको बताया, यहां पर world day for safety and health at work, work place में सेफ्टी को लेकर के ये डे है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना यहां पर। और 24 अप्रैल को 100% ये क्वेश्चन पूछे जाने के चांस है। और ये कौन सा डे होता है 24 अप्रैल को? आपको पता है पंचायती राज दिवस होता है बेटा, इंपॉर्टेंट है, नेशनल पंचायती राज दिवस इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना। 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस होता है, याद रखना। 22 अप्रैल को आपका एक दिन और भी होता है जो इंपॉर्टेंट है, 22 अप्रैल को, और वो क्या होता है, इंपॉर्टेंट डे है 22 अप्रैल को। तो आपको याद रखना 22 अप्रैल को एक इंपॉर्टेंट डे होता है। कौन सा डे होता है? पंचायती राज दिवस और मलेरिया डे। और मलेरिया डे इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी देखिए CHSL के exam में आया हुआ था, टीबी डे आया हुआ था, हाँ टीबी डे, और वो आपका अप्रैल के नहीं मार्च के महीने पर होता है, 24 अप्रैल को। 25 अप्रैल को क्या होता है? मलेरिया। इस बार exam के लिए इंपॉर्टेंट है मलेरिया डे, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट 22 अप्रैल को अर्थ डे होता है, बिल्कुल सही। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न, ये तीन डे आपके इंपॉर्टेंट है, अप्रैल में पूछे जाने के चांस है। Recently declare as a national park Raimona national park, अभी नया नेशनल पार्क है रायमोना नेशनल पार्क, और ये उस राज्य का छठवां नेशनल पार्क था, नाम बताएं। रायमोना नेशनल पार्क जो है चर्चा में है, मैंने सारे डे आपको याद करा दिए हैं। <laughs> वेरी गुड। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, कम से कम एटलीस्ट वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है। शेयरिंग इज केयरिंग, मैं आपको बेस्ट कंटेंट साझा करूंगा आपके साथ, तो इतना तो बनता है कि आप भी वीडियो को शेयर करते रहें। राइट आंसर दें। हम बड़े आराम से पढ़ाता हूं, आप बिल्कुल परेशान ना हो। एक्चुअली मैं बहुत फास्ट नहीं भगता कि जिससे कि क्वेश्चंस मेरे आपके ज्यादा क्वेश्चन होंगे, लेकिन याद भी होने चाहिए। मैं ठहराव के साथ पढ़ाऊंगा जहां पर ठहरना होगा। रायमोना नेशनल पार्क जो है ये किस राज्य में है? तो आप लोग राइट आंसर दे रहे हैं, नया नेशनल पार्क है असम में है। और असम का ये कौन से नंबर का नेशनल पार्क है? तो आपको याद रखना 6 नेशनल पार्क है। और अभी हाल ही में इसके बाद ही जून के महीने पर 6 था, अब यहां पर 7th national park भी डिक्लेयर कर दिया गया। सातवां नेशनल पार्क जो है असम का कौन सा है? मतलब असम राज्य में 7 नेशनल पार्क है। वैसे यदि आपसे प्रश्न करूं भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा नेशनल पार्क है, तो आप बोलेंगे मध्य प्रदेश, 9 नेशनल पार्क है। और यदि इसके अलावा तो अंडमान निकोबार, वहां पर 9 नेशनल, नेशनल पार्क है। यहां पर मैं कह रहा हूं सातवां नेशनल पार्क अभी हाल ही में बनाया गया है, तो इसका नाम है दिहिंग पटकई, ठीक है। रायमोना भी बनाया गया है और दिहिंग पटकई भी बनाया गया है, ठीक है, दिहिंग पटकई नेशनल पार्क, ठीक है, दिहिंग पटकई नेशनल पार्क, ठीक है साहब। आपको याद रखना दिहिंग पटकई नेशनल पार्क भी वहीं पर बनाया गया है। रायमोना के अलावा दिहिंग पटकई नेशनल पार्क भी इसी राज्य में बनाया गया, असम राज्य में। और असम राज्य के सीएम हेमंत बिस्व शर्मा और असम राज्य के गवर्नर जगदीश मुखी, असम राज्य की राजधानी दिसपुर, याद रखना है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न देखिए, अभी हाल ही में देखिए बहुत सारे डैम चर्चा में रहे, ठीक है, और ये डैम बहुत ज्यादा चर्चा में रिसेंटली न्यूज में है। और आपको बताना है कि दहला डैम जो है, ठीक है, दहला डैम जो है ये कहां पर है, अभी हाल ही में खबरों में है, ये किस देश में पड़ता है, कल की खबर में था। दहला डैम कहां पर है, राइट आंसर दें, दहला डैम, राइट आंसर दें, दहला डैम जो है ये कहां पर है, राइट आंसर दें।
वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। गलत, इराक वाले सारा गलत कर रहे हैं। और दहला डैम अभी रिसेंटली न्यूज में है, कहां पर है? तो आपको याद रखना है अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में, ठीक है। दहला डैम कहां पर है? अफगानिस्तान में है, ठीक है। यदि मैं आपसे यहां पर न्यूज में पूछूं, एक और डैम चर्चा में था दहला के अलावा, और उस डैम का भी नाम बताएं, ठीक है। एक डैम और चर्चा में है यही इसी देश का, उसका नाम बताएं सलमा डैम। सम, सलमा और दहला ये दोनों के दोनों अफगानिस्तान में पड़ते हैं, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न यहां पे याद रख। अच्छा, यदि मैं एक छोटा सा प्रश्न आपसे करूं, अफगानिस्तान की जो पार्लियामेंट है जिसका निर्माण भारत ने कराया उसका नाम क्या है? प्लीज कमेंट में आंसर दें। अफगानिस्तान की पार्लियामेंट का नाम बताएं। हाँ, सलमा और सैतूत, सैतूत डैम भी रिसेंटली न्यूज में था। अगला इंपॉर्टेंट, अभी हाल ही में आपको पता है एवरेस्ट डे था, आप लोग कमेंट में आंसर दें, हर साल एवरेस्ट डे एवरी ईयर कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो आप लोग राइट आंसर देंगे। मैं यहां पर प्रश्न पर आपसे क्वेश्चन कर रहा हूं, who is the first blind Asian to scale Mount Everest. अभी हाल ही में माउंट एवरेस्ट जिसकी अभी हाल ही में हाइट भी चर्चा में है, इंपॉर्टेंट है, सागर माथा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना यहां पर इसकी हाइट बढ़ गई है 86 मीटर, ठीक है। याद रखना यहां पर इसकी इतनी टोटल हाइट हो चुकी है पॉइंट में, ठीक है। साथ ही साथ माउंट एवरेस्ट का डे कब होता है, तो आपको याद रखना 29 मई को एवरी ईयर एवरेस्ट डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। याद रखना यहां पर एवरी ईयर, याद रखना एवरेस्ट डे के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। और यदि आपसे कहा जाए इसको सागर माथा के नाम पर माउंट एवरेस्ट को नेपाल में जानते हैं, ग्रेट हिमालय रेंज में ये पड़ती है। अभी हाल ही में एक एशिया के ब्लाइंड पर्सन है जो इसमें चढ़ने का रिकॉर्ड हासिल किए हैं, उनका नाम बताएं, ठीक है। बहुत ही करंट का क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको याद रखना यहां पर जोंग होंग, ठीक है, जोंग होंग जो है, जोंग होंग जो है, ठीक है। और इन्होंने अभी हाल ही में ब्लाइंड पर्सन है हांगकांग के, जिन्होंने एवरेस्ट फतेह करने का, मतलब कि दिमाग, मतलब इनको आंखों से दिखाई नहीं देता, दिव्यांग पर्सन है और इन्होंने एवरेस्ट चढ़ने का रिकॉर्ड हासिल किया है, ठीक है। अगला प्यारा प्रश्न यहां पर आ जाए, एट व्हिच ऑफ द, और यदि आपसे पूछा जाए कि इसको सागर माथा बोलते हैं, सागर का माथा संवाद तो नेपाल में होता है, याद रखना है। अगला इंपॉर्टेंट, और नेपाल की कैपिटल आपको पता है काठमांडू। नेपाल के नए प्रधानमंत्री बने हैं केपी शर्मा ओली, और नेपाल की जो राष्ट्रपति उनका नाम है विद्या देवी भंडारी। अगला important question, at which of the following place W H O announce, ठीक है, पहली बार, पहले डब्ल्यू एच ओ क्या थी, सिर्फ मॉनिटरिंग बॉडी थी, मॉनिटर करती थी कहीं कोई बीमारी फैली तो ये मॉनिटर करती थी। अब पहली बार डब्ल्यू एच ओ ने अनाउंस किया कि हम सेटअप करेंगे बायो हब फैसिलिटी। पहली बार डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बायो हब फैसिलिटी डेवलप करने का निर्णय लिया है। मतलब बायो हब फैसिलिटी का मतलब ये होता है, अब ये कोई भी यदि केमिकल रिएक्शन या कुछ ऐसा होता है तो ये क्या करेगा, बायो हब इसका टेस्टिंग वगैरह भी करेगा। तो राइट आंसर दे, पहला bio hub centre World Health Organization ने कहां सेटअप कर रहा है, राइट आंसर दे। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। यहां पर देखो बेटा, यदि आपसे पूछा जाए डब्ल्यू एच ओ का, डब्ल्यू एच ओ कब बना, तो seventh April, most important day है, वर्ल्ड हेल्थ डे होता है, 1948 को बना था। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, तो इसका हेडक्वार्टर तो बेटा जिनेवा स्विट्जरलैंड में है।
लेकिन अभी हाल ही में बायो हब सेंटर बनाया गया जिनेवा स्विट्जरलैंड में बेटा, याद रखना जिनेवा स्विट्जरलैंड। यदि आपसे मैं यहां पर प्रश्न कर दूं कि अभी हाल ही में बायो हब सेंटर कहां बनाया गया, स्पीच में बनाया गया है। स्पीच कहां पे पड़ता है, यह भी आपका स्विट्जरलैंड में ही पड़ता है, तो ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। स्पीच स्विट्जरलैंड में बनाया गया है, ठीक है, स्विट्जरलैंड में बनाया गया है। अब यदि मैं यहां पे पूछूं कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो लगातार चर्चा में है, WHO के चीफ कौन है, प्लीज कमेंट में आंसर दें, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन बताएं, ठीक है, गलत बताएं लेकिन बताएं। WHO के चीफ कौन है, प्लीज आंसर दें। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के चीफ हैं डॉक्टर टेड्रोस, ठीक है, आपको उनका यहां पर डॉक्टर टेड्रोस का नाम भूलना नहीं है। और यहीं पर एक भारतीय महिला है, अपॉइंटेड है, और वहां पर डिप्टी प्रेसिडेंट के रूप में, ये प्रेसिडेंट है, और डिप्टी प्रेसिडेंट कौन है, एक भारतीय महिला WHO में अपॉइंटेड है, उनका नाम बताएं। Deputy president, please right answer दें सभी लोग। डिप्टी प्रेसिडेंट जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के, उनका नाम बताएं, कमेंट में आंसर दें। बहुत ही प्यारा प्रश्न है। अब मेरी लिखावट धीरे धीरे सही होने लगी, आज पिन काफी सही चल रहा है, दो तीन दिन में और अच्छा चलेगा, परेशान मत हो, बहुत ही सुंदर लिखूंगा। राइट आंसर दें। सौम्या स्वामीनाथन, सौम्या स्वामीनाथन, वाह सही लिखने लगूंगा मैं, मुझे लगता है मैं बहुत ही अच्छा लिखूंगा, टेंशन मत लें। सौम्या स्वामीनाथन को, ठीक है, सौम्या स्वामीनाथन, ठीक है, सौम्या स्वामीनाथन। देखिए यहां पर अभी हाल ही में WHO के एक बोर्ड बनाया गया था, एग्जीक्यूटिव बोर्ड। एग्जीक्यूटिव क्या होता है, जैसे हमारे एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती है, कार्यपालिका, किसी भी कानून को लागू करना, अच्छी तरीके से उसको क्या करना, पूरी तरीके से समाज में फैलाना। तो उसी प्रकार का यहाँ का एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड था जो कार्य को लागू करता था यहां से। तो WHO board के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के जो डॉक्टर हर्षवर्धन साहब थे, उनका टेन्योर खत्म हो गया है। अब केन्या के एक शख्स हैं पेट्रियस करके, उनको यहां पर WHO के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का हेड बनाया गया है, ठीक है। डॉक्टर हर्षवर्धन साहब का टाइम ओवर हो चुका है, मतलब वहां पर टाइम जो है उनका टेन्योर खत्म हो चुका है। टू विच कंट्री, याद रखना अभी हाल ही में केन्या के शख्स हैं, उनको बनाया गया है, ठीक है। अगला पैट्रिक, पैट्रिक करके उनका नाम है, पैट्रिक आगे का नाम मुझे याद नहीं आ रहा, केन्या के हैं। हाँ, अब अभी हाल ही में अब WHO के एग्जीक्यूटिव हेड हर्षवर्धन साहब नहीं रहे, अब एक पैट्रिक करके हैं, पैट्रिक करके केन्या के शख्स हैं, उनको बनाया गया। अगला important, to which country has, ठीक है, यहां पर अभी हाल ही में टू विच कंट्री हैज, ठीक है, consignment of jackfruit by jackfruit been export from Tripura recently. अभी हाल ही में त्रिपुरा से कटहल की खेप का जो निर्यात हुआ है किस देश में हुआ है, राइट आंसर दे। त्रिपुरा के जो जैक फ्रूट हैं, जिनको हम लोग कटहल नहीं बोलते, आप लोग जानते होंगे कटहल के फ्रूट होते हैं, कटहल की सब्जियां बनती हैं। अभी हाल ही में कटहल का जो ये खेप है, कटहल जो है त्रिपुरा से कहां भेजा गया है, तो त्रिपुरा आपको पता है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, ठीक है। त्रिपुरा की कैपिटल भी आपको पता है अगरतला है, ठीक है, कोई दिक्कत यहां पे। त्रिपुरा की जो कैपिटल है उसका नाम आपको पता है अगरतला, ठीक है, अगरतला, यहां पर याद रखना अगरतला है लिखा हूं, ठीक है। यहां पर आप लोग बताएं कहां पर भेजा गया है, बिल्कुल यहां पर गलत, जापान जो लोग मार रहे हैं वो बिल्कुल गलत है, लंदन भेजे गए हैं। अभी हाल ही में इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन बनता है कि असम के रेड राइस भारत से कहां भेजे गए हैं, बहुत ही ज्यादा फेमस है असम के रेड राइस, लॉकडाउन के पीरियड में असम के रेड राइस बहुत ज्यादा चर्चा में रहे और बहुत ज्यादा इनमें न्यूट्रिशन, जो न्यूट्रिशन वैल्यू होती है, रेड राइस कहां पर एक्सपोर्ट किए गए हैं, तो आपको ये पता था, ये करंट में हो चुका है क्वेश्चन, यूएसए भेजे गए हैं। सबसे ज्यादा रेड राइस जो है यूएसए भेजे गए असम से। उसी प्रकार कटहल जो जैक फ्रूट जो है त्रिपुरा के कटहल, भारत में और भी जगह कटहल होते हैं लेकिन कुछ स्पेशल होगा, और उन कटहल्स को कहां भेजा गया, लंदन भेजा गया। याद रखना। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगला प्यारा क्वेश्चन, एक ग्लोबल हेल्थ समिट, अभी हाल ही में एक ग्लोबल हेल्थ समिट कराई गई है और ये पहली बार कराई गई, याद रखना यहाँ पर ग्लोबल हेल्थ समिट, देखना यहाँ पर ये ग्लोबल हेल्थ समिट है, पहली बार किस संस्थान ने कराई है, तो यह सिंपल सा क्वेश्चन हो गया, जी ट्वेंटी ने कराई है। जी ट्वेंटी ग्रुप ऑफ ट्वेंटी जो है उसने कराई है। जी ट्वेंटी की मीटिंग जो है 2021 में कहां पर चल रही है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इटली में चल रही है। इटली के प्रधानमंत्री का क्या नाम है, प्लीज कमेंट में आंसर दे, तो उनका नाम है मारिया ड्रागी, ठीक है, मारियो ड्रागी इटली के प्रधानमंत्री का नाम है। एक सिंपल सा क्वेश्चन तो ये बनता है। अब यहां पर बताएं, ठीक है, कि डब्ल्यू एच जो ग्लोबल हेल्थ समिट हुई है जी ट्वेंटी ने ऑर्गेनाइज की थी, इसमें पार्टनर कंट्री कौन था, राइट आंसर दें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अभी हाल ही में एक ग्लोबल हेल्थ समिट जो है जी ट्वेंटी समूह के द्वारा करवाई गई, एक वैश्विक स्वास्थ्य सम्मेलन का जो आयोजन किया गया वो किस देश के साथ मिलकर के किया गया, राइट आंसर दें। मारियो ड्रागी, बिल्कुल सही, नए इटली के प्रधानमंत्री हैं, वो भी चर्चा में, राइट आंसर दें, बिल्कुल सही, यूरोपीय यूनियन। और यदि आपसे कहा जाए यूरोपीय यूनियन में अब कितने देश मेंबर हैं, तो आप लोग राइट आंसर देंगे। यूरोपीय यूनियन में कितने देश मेंबर हैं, जब से ब्रिटेन एग्जिट कर गया तो उसी को हमने क्वेश्चन आया था आपके एग्जाम में, ब्रेग्जिट, मतलब ब्रेग्जिट का मतलब बेटा सिंपल सा होता है, ब्रेग्जिट का मतलब होता है ब्रिटेन का एग्जिट, मतलब ब्रिटेन निकल गया। तो अब कितने मेंबर कंट्री हैं यूरोपीय यूनियन में, तो 27 मेंबर कंट्री हैं, जहां पर आपको पता है एक कॉमन करेंसी चलती है जिसका नाम है यूरो, ठीक है, यूरो एक कॉमन करेंसी यहां पर चलती है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यूरोपीय यूनियन जो है इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो आपको पता है जहां पर नाटो का हेडक्वार्टर है, जहां पर नाटो का हेडक्वार्टर है वहीं पर इसका हेडक्वार्टर है, और वो कहां पर है, और वहीं पर डेयरी संस्थान का हेडक्वार्टर भी है, अंतरराष्ट्रीय डेयरी संस्थान का हेडक्वार्टर भी है। ब्रुसेल्स जो है, ब्रुसेल्स शहर पड़ता है बेल्जियम में, ठीक है, बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में नाटो और यूरोपीय यूनियन दोनों का हेडक्वार्टर है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, यूरोपीय यूनियन का हेडक्वार्टर कहां पे है भाई, जी ट्वेंटी का कोई हेडक्वार्टर नहीं है, यूरोपीय यूनियन का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। वहीं पर नाटो जो है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उसका भी हेडक्वार्टर वहीं पर है। अगला प्यारा प्रश्न, वीडियो को लाइक और शेयर करना तो आपका बनता ही नहीं है ना, हाँ नाराज रहते हैं मुझसे, हाँ कंटेंट भाई क्या कंटेंट में कुछ कमी हो तो आप मुझे बताया करो, लेकिन एटलीस्ट आप यदि वीडियो को लाइक और शेयर करोगे। अब मैं यूट्यूब में आया हूं, शुरुआत है मेरी, वैसे मैं मुझे जानते सभी लोग हैं, मैं ऑलरेडी प्लस का एजुकेटर हूं, लेकिन यदि यहां पर मैं पढ़ा रहा हूं आपको, थोड़ा सा तो सपोर्ट बनता है यार, हाँ एटलीस्ट थोड़ा सा भाईचारे में, ठीक है, राइट आंसर दो यहां पर। अगला प्यारा प्रश्न, ठीक है, अभी हाल ही में who become the first Indian woman to get world innovator award, world innovator का अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला है, उनका नाम बताएं, ठीक है, वर्ल्ड एलिमेंट्स फाउंडेशन के द्वारा इस अवार्ड को दिया गया, राइट आंसर दें। उम्मीद करता हूं इस प्रश्न का सही उत्तर देंगे। अभी हाल ही में एक भारतीय महिला है, उनके द्वारा यहां पर वर्ल्ड इनोवेटर अवार्ड पाया हुआ गया है, उनका नाम बताएं, राइट आंसर दें।
राइट आंसर दें। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, वेरी गुड, वेरी गुड। तो यहां पे आपको याद रखना कीर्ति ए करंत, ठीक है, और इनको अभी हाल ही में वर्ल्ड इनोवेटर का अवार्ड मिला है। ये पहली भारतीय महिला है। जब कोई चीज ऐसा क्वेश्चन होगा ना, पहली भारतीय महिला जिनको वर्ल्ड इनोवेटर का अवार्ड दिया गया है, तो कीर्ति का नाम याद रखना, कीर्ति जी ने इस अवार्ड को पाया हुआ है और वो पहली भारतीय महिला है। अगला प्यारा प्रश्न यहां पर आए, on which date is the international day of midwife. Midwife जो डे है इंपॉर्टेंट है, डब्ल्यू एच ओ ने पिछले साल को inter, international day nurse and midwife के रूप में सेलिब्रेट किया था, मिडवाइफ्स, ठीक है, जिनको दाई मां बोलते हैं। आप बताएं मिडवाइफ्स डे जो है हर साल कब सेलिब्रेट किया जाता है, और नर्स डे भी प्लीज बताएं। सर आ, कुछ कमेंट देखने के लिए और कुछ ले लो। हाँ यार, हाथ थक जाते हैं एक जगह पकड़े पकड़े, मैं थोड़ा सा ऐसे रहूं। बताइएगा, राइट आंसर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। On which date is the international day of जो मिडवाइफ डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है, किस डेट को सेलिब्रेट किया जाता है, राइट आंसर दे। हाँ, फोन को ऐसे रखते हैं, देखता रहूंगा। राइट आंसर दें। जो लोग ट्वेल्व मई बता रहे हैं वो बिल्कुल गलत हैं, और जो लोग यहां पर फिफ्थ मई बता रहे हैं वो बिल्कुल सही है। ट्वेल्व मई को कौन सा डे होता है तो आपको बता दें जनवरी के एक जो फर्स्ट मई है यहां पर एक इंपॉर्टेंट डे होता है, आपको पता है इंटरनेशनल लेबर डे होता है। याद रखना इंटरनेशनल लेबर डे होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कौन कराता है? आईएलओ कराता है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कराता है, जो उन्नीस सौ उन्नीस में बना था। हेडक्वार्टर आपको पता ही इंपॉर्टेंट है। बारह मई को एक इंपॉर्टेंट डे होता है इंटरनेशनल नर्स डे। याद रखना यहां पर इंटरनेशनल नर्स डे आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आपके एग्जामों के लिए, क्योंकि नर्स इस समय बहुत ज्यादा चर्चा में है, ठीक है, इंटरनेशनल नर्स डे, ठीक है, ये कब सेलिब्रेट किया जाता है तो आप लोग राइट आंसर देंगे ट्वेल्व मई को सेलिब्रेट किया जाता है। वहीं पर यदि मिडवाइफ डे के लिए बात करें तो आपका फिफ्थ मई को मिडवाइफ डे होता है। याद रखना मिडवाइफ डे कब होता है? एवरी ईयर फिफ्थ मई को सेलिब्रेट किया जाता है। कुछ और इंपॉर्टेंट डे है, जैसे ट्वेंटी मई को कौन सा डे होता है, मई के महीने पर ट्वेंटी मई को कौन सा डे होता है, तो हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट डे है बायोडाइवर्सिटी डे। आपके लिए इंपॉर्टेंट है बेटा, ये इंपॉर्टेंट है बायोडाइवर्सिटी डे, बायोडाइवर्सिटी डे। और यदि आपसे कहा जाए इंटरनेशनल टी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है तो इंपॉर्टेंट है ट्वेंटी वन मई को इंटरनेशनल टी डे सेलिब्रेट किया जाता है, इंटरनेशनल टी डे, ठीक है। यदि आपसे पूछ लिया जाए चाय का दिवस कब होता है तो ट्वेंटी वन मई को होता है। इसी दिन आपका नेशनल एंटी टेररिज्म डे भी सेलिब्रेट किया जाता है। इंपॉर्टेंट है ट्वेंटी वन मई को आपका टी डे और आपका याद रखना है टूरिज्म डे भी, सॉरी टू टी डे और साथ ही साथ terrorism day, anti terrorism day भी सेलिब्रेट किया जाता है। वहीं पर एक इंपॉर्टेंट डे है जो आपका यहां पर पूछे जाने के पूरे चांस है, एटीन मई का डे। अठारह मई को कौन सा डे होता है? हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है और ये आपको याद रखना होगा, एड्स वैक्सीनेशन डे, ठीक है, जो एड्स की वैक्सीन होती है उसका डे होता है एड्स वैक्सीनेशन डे, जो कि इंपॉर्टेंट है। और एक एक डे बस और इसका मई के महीने पे जो ज्यादा चर्चा में रहता है। और आपको बता दें थर्टी फर्स्ट मई को कौन सा डे होता है, आप लोग कमेंट में आंसर दें।
मैं उम्मीद करता हूं कि थर्टी फर्स्ट मई का डे भी आप लोग बता देंगे। कुछ इंपॉर्टेंट डे हैं जो मई में लगातार पूछे जाते हैं, आपके सामने से एक बार गुजरने चाहिए थे। राइट आंसर दें तो आपको पता है नो तंबाकू, ठीक है, no tobacco day. In which country has, ठीक है, आपको याद रखना है हेडनबर्ग, ठीक है, अभी हाल ही में हेडलबर्ग, ठीक है, हेडलबर्ग जो है सीमेंट प्लांट जो है उसने वर्ल्ड का फर्स्ट CO2 neutral करने वाला प्लांट बन गया। सीमेंट का प्लांट जो है उसने कहा है कि हम पूरी तरीके से, जो आपका एक प्लांट है जिसका नाम है हिडलबर्ग सीमेंट का एक प्लांट है, उसने हिडनबर्ग एक सीमेंट आती है, उसने कहा है कि हम किस देश ने दुनिया में पहला CO2, ठीक है, CO2 खास करके न्यूट्रल सीमेंट प्लांट बनाने की बात कही है। राइट आंसर दें। अभी हाल ही में चर्चा में पहला देश है ये दुनिया का जहां पर CO2 neutral plant होगा और सीमेंट से CO2 का बहुत ज्यादा उत्सर्जन होता है, आपको पता है। और ये देश है स्वीडन। स्वीडन जो है एक स्कैंडिनेवियन कंट्री है, यूरोपीय कंट्री है। स्वीडन की, स्वीडन की जो कैपिटल है, प्लीज कमेंट में आंसर दें। स्वीडन की कैपिटल प्लीज कमेंट में आंसर दें, मैं देख पा रहा हूं, ठीक है। स्वीडन की जो राजधानी है प्लीज कमेंट में आंसर दें। अगला प्यारा प्रश्न यहां पर राइट आंसर देंगे। हाँ हाँ बिल्कुल सही, नोबेल प्राइज सेंटर है स्वीडन, स्टॉकहोम, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, वेरी गुड शालिनी। शालिनी सबसे पहले आंसर देते हैं। सर आप मेरी बातों से गुस्सा तो नहीं हो गए हैं? नहीं बेटा सिखा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं बिल्कुल नाराज नहीं हूं। आप भी ऐसी बातें करती हैं, मैं क्यों नाराज रहूंगा? स्लो पढ़ाइए, स्लो पढ़ाइए, ज्यादा समझ में आएगा। हाँ हाँ मैं स्लो पढ़ाऊंगा, ये कुछ कुछ रिवीजन के लिए मैंने तेज कर दिया। राइट आंसर दें। In which state has won the e panchayat पुरस्कार 2021? अभी हाल ही में पंचायती राज दिवस था, मैंने आपको बताया कब था बेटा पंचायती राज दिवस, तो आपको याद रखना 24 अप्रैल को। हर साल हमारा पंचायती राज दिवस होता है, ठीक है, याद रखना, क्योंकि इस दिन हमारा एक्ट जो था पंचायती राज एक्ट वो लागू हुआ था, ठीक है। अब मैंने यहां पर प्रश्न किया कि ई पंचायत पुरस्कार पाने वाला भारत का अभी जो राज्य है वो कौन सा है, ठीक है, पहला पुरस्कार किसने पाया ई पंचायत के एरिया में? राइट आंसर दे, उत्तर प्रदेश। और इसके पहले 2021 का है बेटा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यूपी ने पाया, खास करके जो यूपीएसआई के एग्जाम देने वाले हैं या यूपी टी पीईटी एग्जाम को देने वाले हैं। और आप लोगों से मैं इतना जरूर कहूंगा, बहुत से लोगों को नहीं पता है, पीईटी एग्जाम का फॉर्म आ चुका है उत्तर प्रदेश में। जो अब कोई भी आपकी ग्रुप बी और ग्रुप सी की जॉब होंगी, पहले आपको पीईटी एग्जाम क्वालिफाई करना होगा और इस पीईटी एग्जाम को आप जरूर भर दें। प्रीलिम्स एलिजिबिलिटी टेस्ट है, आप जब इसको पास कर लेंगे तो आपका फिर मेंस का जो फॉर्म हुआ करेगा, मान लो यूपी ट्रिपल एस सी का, तो आप उस फॉर्म को तभी भर पाएंगे। पहले आपको पीईटी पास करना होगा। तो आप सब लोग उस फॉर्म को ऑनलाइन जाकर चेक कर लें इस क्लास के बाद जाकर के, और उस फॉर्म को जरूर फिल कर दें और एग्जाम को जरूर दें। किसी भी राज्य से आप ताल्लुकात रखते होंगे, खास करके हिंदी बेल्ट से, झारखंड, बिहार, ठीक है, आपका यूपी हो गया, एमपी हो गया, या आपका राजस्थान हो गया, हरियाणा हो गया, हरियाणा के लोग बराबर यूपी में जॉब पा रहे हैं, तो आप जरूर उसका फॉर्म जरूर फिल कर दें, ठीक है साहब, सबको याद रख के भर देना। और बिल्कुल आप इस तरीके से मत सोचें कि नहीं सर हम तो SSC के लिए ही बने हैं, ठीक है, आप SSC के लिए बने थे, लेकिन अब ये इतने मुश्किल हालात हैं हमारे देश में कि एक सरकारी नौकरी पाना हमारे लिए बड़ी चुनौती का कार्य है। और अब कंपटीशन कहीं पहले से ज्यादा होगा, क्योंकि अब जो भी बीटेक करके छात्र प्राइवेट कंपनियों में जॉब करते थे उनकी भी जॉब गई हुई है। उनको ये एहसास हो चुका है कि अब मुझे कहीं ना कहीं गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करनी है, तो वो सब अपनी ताकत लगाने वाले हैं। और देखिए उत्तर प्रदेश सरकार में अभी भी आपने देखा होगा यूपीएसआई की नौ हजार से ज्यादा सीटें उन्होंने प्रोवाइड की हैं। और वहां पर देखिए आपका SSC से कम कंपटीशन है, ना कि ऑल इंडिया सेवाएं हैं। ठीक है, ऑल इंडिया सेवाओं में और सीटें भी कम नहीं है, नौ हजार है, जबकि SSC में नौ हजार सीटें आने के कोई चांस नहीं है। तो आप ऐसे एग्जामों को टारगेट करिए जो आपके राज्य सेवाओं के द्वारा निकाले जाते हैं, और उसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जीएस। और जीएस की समस्या को मैं लगातार आपके लिए हर एग्जाम के लिए खत्म करते हुए आपको जीएस पढ़ाता हूं, चाहे आप मेरे जो भी प्लस स्टूडेंट है आप वो मुझे रिव्यू आप लोगों को दे सकते हैं। ठीक है, तो आप जीएस की तैयारी ऐसे करें ताकि हम किसी भी गवर्नमेंट जॉब को बड़ी आसानी से पा सकें। देखिए आप मैथ और इंग्लिश कितना भी अच्छा कर लें, बुलंदियों को छुराओ आपका मैथ और इंग्लिश, फिर भी सरकारी नौकरी वो अकेले नहीं दिला सकते। ठीक है, लेकिन यदि आपकी जीएस बुलंदियों में छुएगी तो मैं इतना जरूर कह रहा हूं कि आपको मैथ और इंग्लिश एवरेज आएगी ना, आपको गवर्नमेंट जॉब जल्दी मिल जाएगी। क्योंकि आप देखिए मैथ और इंग्लिश का जो वेटेज है, ठीक है, सिर्फ SSC exam में, ना कि अन्य एग्जाम में। और साल में सिर्फ दो एग्जाम होते हैं, एक SSC और एक SSC CGL. इन्हीं दो एग्जाम में मैथ और इंग्लिश का टीयर टू में वेटेज है, बाकी अन्य जगह आपको बता दें सिर्फ और सिर्फ जीएस का ही वेटेज है। तो आप लोग जीएस को थोड़ा सा सीरियसली लें, राइट आंसर दें यहां पर। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस राज्य ने अभी हाल ही में, इतना बताना मुझे जरूरी था, पीईटी का फॉर्म था, which state tourism board has announce a collaboration for marketing of Hindi movie Sherni. कल एक आपकी हिंदी मूवी आई है जिसका नाम है शेरनी, 18 को लॉन्च हुई है, 18 जून को। उस हिंदी मूवी का कौन सा राज्य है जो टूरिज्म बोर्ड जो है जिसने अनाउंस किया है कोलैबोरेशन मार्केटिंग के लिए? अभी हाल ही में किस राज्य के पर्यटक डिपार्टमेंट ने या पर्यटक आपको पता है बोर्ड ने हिंदी फिल्म शेरनी का कोलैबोरेशन किया है कि हम मार्केटिंग करेंगे? राइट आंसर दें। बिल्कुल सही, यहां पर मध्य प्रदेश राज्य है। एमपी राज्य के टूरिस्ट जो टूरिज्म बोर्ड है उसने कहा है कि हम शेरनी मूवी का मार्केटिंग करेंगे। अब मूवी पता नहीं कैसी है, मैंने नहीं देखी, लेकिन सर शायद कल ही ये मूवी आई हुई है, काफी चर्चाओं में है। किस राज्य ने अभी पर्यटक बोर्ड ने हिंदी फिल्म जो है शेरनी का मार्केटिंग करने का जिम्मेदारी ली है? अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऑन जून इलेवेंथ, देखिए जून ग्यारह की बात है 2021, पुलित्जर प्राइज फॉर ईयर 2021, ये एक पुलित्जर प्राइज है जो कि अमेरिका से 1917 से दिया जा रहा है। मतलब ये लगभग आपका फर्स्ट वर्ल्ड वार के समय से दिया जा रहा है, मतलब कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार का टाइम था 14 से 18, ये 17 में पहली बार दिया गया था, अमेरिका से द्वारा दिया जाता है। ये पुरस्कार जो है पुलित्जर पुरस्कार जर्नलिस्ट को दिया जाता है और अभी हाल ही में एक इंडियन अमेरिकन जर्नलिस्ट है उनको इस पुरस्कार से नवाजा गया है। तो राइट आंसर दे, जर्नलिज्म के लिए का ये पुरस्कार है। कई बार यही क्वेश्चन आ जाता है बेटा, सिंपल सा पुलित्जर पुरस्कार जो अभी चर्चा में है किस एरिया से दिया जाता है, तो आप बोलना जर्नलिज्म में दिया जाता है। अब ये पुरस्कार अभी एक भारतीय अमेरिकी महिला को दिया गया है, भारतीय अमेरिकी उनका नाम बताएं, उनको दिया गया है, तो आपको याद रखना मेघा राजगोपाल को दिया गया है, मेघा राजगोपाल को। और ये आपका इलेवेंथ जून का क्वेश्चन है और पुलित्जर पुरस्कार जो है ये लगातार न्यूज में रहता है और इंपॉर्टेंट है। जैसे पिछली बार आपको पता है यासीन डार वगैरह जो मिला था आपको, उन्होंने एक फोटो ली थी, तो ये चर्चा में रहता है, ठीक है, आपको याद रखना है, ठीक है।
ठीक है, मेघा, हाँ मेघा, ठीक है। और एक अभी हाल ही में चर्चा में एक बुक भी रही थी द बेंच, उसकी है मेघना मार्केल, ये मेघा है, मेघा राजगोपाल, ठीक है, मेघा राजगोपालन, ठीक है, ये एक जर्नलिस्ट हैं। अगला, which state has launch corona free village competition? अभी हाल ही में भारत के किस राज्य ने corona free village competition launch किया है? बहुत ही प्यारा सवाल है, राइट आंसर दें। कोरोना फ्री, जैसे मान लीजिए आप किसी गांव में पहले प्रतियोगिता कर दोगे तो वहां पर प्रतियोगिता जब भारत में होती है और वहां पर अवार्ड लग जाता है तो वहां पर आदमी ज्यादा सजग हो जाता है और कार्यों पे ज्यादा ईमानदारी दिखाता है। तो यहां पर अभी हाल ही में कोरोना फ्री विलेज कंपटीशन शुरू किया गया कि कौन सा गांव पहले कोरोना फ्री होगा, हम उसको अवार्ड में बहुत सारी राशि भी देंगे। और ये पहला राज्य कौन सा है? राइट आंसर दें, बिल्कुल सही आंसर है यहां पर महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र के यहां पर सीएम का नाम प्लीज बता दें और महाराष्ट्र के गवर्नर का नाम आप प्लीज बता दें। अभी हाल ही में चर्चा में रहा है और आपके CHSL exam में क्वेश्चन भी आया था। तो महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे, ये सबको पता है। महाराष्ट्र के जो गवर्नर हैं वो इंपॉर्टेंट है और उनका नाम आप लोग बताएं, ठीक है, गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी साहब, ठीक है। और यही महाराष्ट्र के गवर्नर जो है गोवा के भी सम्मिलित, मतलब दो राज्यों के भी गवर्नर के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न यहां पर ध्यान दें, Who is the selected as a new president of 76th session of United Nations General Assembly? एक यूएन की महत्वपूर्ण बॉडी है जनरल असेंबली। जनरल असेंबली जैसे लाइक है हमारी पार्लियामेंट, उसी प्रकार से दुनिया भर के देशों के प्रतिनिधि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में पार्टिसिपेट करते हैं। यूएन में एक सौ तिरानवे कंट्री है, 1945 में बना एक संगठन है, 24 अक्टूबर 1945। तो यहां पर आप लोग ध्यान दें कि यूएन डे 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। यूएन की जो जनरल असेंबली में अभी हाल ही में नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं, यहां पर यूएन सेक्रेटरी की बात नहीं कर रहा मैं, महासचिव की बात नहीं कर रहा, जनरल असेंबली के जो जनरल असेंबली बहुत बड़ा निकाय है उसके प्रेसिडेंट बनाए गए, उनका नाम बताएं, राइट आंसर दें। ठीक है, बिल्कुल सही। यहां पर अब्दुल्ला शाहिद जो है, शाहिद, और ये कहां के रहने वाले हैं तो आपको याद रखना ये हमारे पड़ोसी मुल्क है और उसका नाम है मालदीव, ठीक है, मालदीव जिसकी कैपिटल है माले, और जहां पर आपको पता है मजलिस नाम की एक पार्लियामेंट है, ठीक है। यहाँ की कैपिटल क्या है? माले, और यहाँ पर मालदीपी रुपया चलता है, हमारे इंडियन करेंसी का रुपया जो है, और ये यहाँ के फॉरेन मिनिस्टर हैं और मालदीव के फॉरेन मिनिस्टर को अभी हाल ही में यूएन की जनरल असेंबली में एज ए, ठीक है, प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है। याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला प्यारा प्रश्न, हाँ मालदीव। अगला प्यारा प्रश्न यहां पर, ठीक है, which state has launch knowledge economy mission? अभी हाल ही में भारत के किस राज्य ने 4 जून को, मतलब जून के महीने पर 2021 में नॉलेज इकोनॉमी मिशन लॉन्च किया है? नॉलेज इकोनॉमी, खास करके नॉलेज से इकोनॉमी डेवलप करने के लिए, और इस मिशन को लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा हुआ है? राइट आंसर दें। हाँ फॉर्मर है, बिल्कुल सही, और आपको याद रखना है। अगला प्यारा प्रश्न, इसका राइट आंसर दें। अभी हाल ही में किस राज्य ने नॉलेज, ठीक है, इकोनॉमी मिशन लॉन्च किया है? राइट आंसर दें।
बहुत ही प्यारा, बहुत ही सिंपल सवाल है, आप ध्यान से करें, लेकिन इंपॉर्टेंट सवाल है और चर्चा में भी है। आपको बता दें ये राज्य है आपका केरल, ठीक है, जहां पर नॉलेज नॉलेज को लेकर के इकोनॉमी डेवलप होती है। और आपको बता दें इसने मिशन लॉन्च किया है, जो केरला की आपको पता है कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, और चर्चा में भी रही है क्योंकि इसके पहले आपको बता दें तिरुवनंतपुरम की मेयर जो बनी है वो पच्चीस साल की लड़की है, उनका नाम है आर्या राजेंद्रन। वो नाम भी आपको भूलना नहीं है। केरला की राजधानी जो तिरुवनंतपुरम है उसकी जो मेयर है वो आर्या राजेंद्रन, वो सबसे कम उम्र की 21 साल ओल्ड है, 21 ईयर ओल्ड है, आर्या राजेंद्रन बनी है, ठीक है। 21 साल में ही मेयर बनने का रिकॉर्ड उन्होंने हासिल किया है। साथ ही साथ यहाँ पे अभी हाल ही में चुनाव हुए थे, नए यहाँ पर अभी सीएम अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम बताएं। नए सीएम अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम बताएं, पिन्नई, ठीक है, बिल्कुल सही, पिन्नई विजयन, ठीक है। अब यदि यहाँ पे आप छोटा सा प्रश्न करूं आपसे कि इस राज्य के गवर्नर कौन है, बहुत ही चर्चा में रहने वाले गवर्नर है, बड़े ही इनोवेटिव गवर्नर हैं, तो उनका नाम भी बताएं। हाँ, पिन्नरी, ठीक है, विजयन। अब आप यहां पर बताएं उनके गवर्नर कौन है, इस राज्य के गवर्नर का नाम भी बताएं। मुझे एक्चुअली में कुछ रखना पड़ेगा सामने ज्यादा कमेंट देखने के लिए। गर्दन जो आरिफ मोहम्मद साहब, ठीक है, याद रखना है। दूसरा यदि आपसे यहां पे प्रश्न आए कि अभी हाल ही में केरल राज्य है जहां पर मई के महीने पर एलजीबीटी अदालत डेवलप की गई है, पहली एलजीबीटी अदालत, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, याद रखना, एलजीबीटी अदालत, ये बेटा मई के महीने पर चर्चा में रहा है। एलजीबीटी भारत में पहला लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल और ट्रांसजेंडर को लेकर के अदालत व्यवस्थित की गई है, अदालत बनाई गई है, तो आपको याद रखना केरल राज्य में बनाई गई है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात, यहां पर अभी हाल ही में भारत का पहला जेंडर हब या जेंडर पार्क बनाया गया है, यहां पर बनाया गया है जेंडर पार्क या जेंडर हब सेंटर यहीं पर बनाया गया है। साथ ही साथ यदि आपसे कहा जाए अभी हाल ही में भारत के किस राज्य में वुमेन जेंडर, ठीक है, वुमेन जो है खास करके वुमेन, ठीक है, जेंडर समिट हुई थी, तो कहां पर हुई थी, यहीं पर हुई थी, ठीक है। तीसरा इंपॉर्टेंट एक बहुत ही प्यारा प्रश्न है जो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा केरल राज्य के संबंध में कि अभी हाल ही में केरल राज्य में बहुत ही प्यारा प्रश्न था वन आईएएस, ठीक है, वन आईएएस, ये एक क्वेश्चन आ सकता है, one IAS one school initiative शुरू किया गया है। अभी हाल ही में किस राज्य में one IAS one school initiative शुरू किया गया है, तो राज्य आपका केरला ही है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपके सिर्फ जनवरी और मई में ही चर्चा में नहीं, ज्यादा पुराने नहीं बता रहा, बताने के लिए तो इसके बारे में केरला पे मैं इतनी ज्यादा बातें बता दूं कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ह्यूमन मिल्क bank भी भारत का पहला यहीं पर बनाया गया। यदि आपसे कहा जाए ह्यूमन मिल्क bank जो है वो कहां पर बनाया गया, यहीं पर बनाया गया। साथ ही साथ यहां पर आपसे प्रश्न कर दिया जाए कि अभी हाल ही में भारत में, ठीक है, लेबर मूवमेंट म्यूजियम कहां पर बनाया गया, तो वो भी केरला में बनाया गया, लेबर मूवमेंट म्यूजियम, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर चलते हैं। ज्यादा पढ़ाने पर आप लोग भग जाते हैं यार, एक्चुअली में आप लोगों को लगता है ये मास्टर ज्यादा ही बता रहा है, हमें इतनी की आवश्यकता नहीं है, हमें एक एक क्वेश्चन कराओ, मेडिकल पार्ट, स्पेस पार्क में बहुत बता दूं, मैं बहुत चीजें कंट्रोल करता हूं कि ठीक है मैं कम कम ही पढ़ाऊं, लेकिन ठीक है अब आप लोग राइट आंसर दें, ठीक है। What is the theme of World Milk Day 2021, right answer दें, राइट आंसर दें, बिल्कुल सही।
हाँ, ज्यादा पढ़ा देता हूं ना तो तुम लोग चले जाते हो, ये तो मेरी क्लास में होता है, ज्यादा नहीं पढ़ाना है, कम कम आपको क्वेश्चन कराने हैं, ज्यादा क्वेश्चन कराने हैं। कल से डेली आपको मैं 50 से ज्यादा क्वेश्चन कराऊंगा, आज भी 50 क्वेश्चन है, राइट आंसर दें। वर्ल्ड मिल्क डे 2021, 2021 में जो वर्ल्ड मिल्क डे है, राइट आंसर देना, उसकी थीम क्या है? तो याद रखना सस्टेनेबल इन डेयरी, ठीक है, dairy sector with message on on nutrition. यदि आपसे यहाँ पे कहा जाए sustainability in the dairy sector, मतलब पोषण में, ठीक है, पोषण को सतत रूप से बनाए रखना है, खासकर न्यूट्रिशन की जरूरतों को पूरा करने के लिए डेयरी उद्योग को, sustainability in the dairy sector with the with message on, ठीक है, न्यूट्रिशन। यदि आपसे मैं यहाँ पे छोटा सा प्रश्न करूं कि भारत में जो डेयरी सेक्टर है, बेटा ये एक बार में सेट हो जाएगी दिमाग में, sustainability in the dairy sector with, ठीक है, मैसेज ऑन न्यूट्रिशन, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यदि आपसे पूछा जाए कि भारत में, ठीक है, यदि आपसे कहा जाए डेयरी इंस्टीट्यूट जो है वो कहां पर है, भारत में डेयरी इंस्टीट्यूट जो है वो कहां पर है, और डेयरी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? मिल्क डेयरी डे जो है याद रखना 1 जून को सेलिब्रेट किया जाता है, मिल्क डे हर साल 1 जून को। यदि आपसे बात करूं कि भारत जो है मिल्क उत्पादन में सबसे ज्यादा मिल्क उत्पादन कौन सा देश करता है? भारत करता है। यदि आपसे प्रश्न कर रहा था कहां पर है, करनाल हरियाणा में है। यदि आपसे कहा जाए भारत में डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां पर है, हरियाणा पे है। और यदि एक छोटा सा प्रश्न कर दूं आपसे, दुनिया भर का डेयरी का रिसर्च जो बोर्ड है वो कहां पर है, तो आपको याद रखना ब्रुसेल्स की राजधानी पर है, बेल्जियम, ब्रुसेल्स। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न यहां पर ध्यान दें, Which state has geographical indicator GI tag, जिसको जीआई टैग बोलते हैं, किसी विशेष क्षेत्र में जब कोई चीज पाई जाती है उसको जीआई टैग दिया जाता है, ठीक है। तो याद रखना यहां पर जरदालू मैंगो जो है, जरदालू मैंगो जो है इसको जीआई टैग दिया गया है, ये किस राज्य का मैंगो है, राइट आंसर देना। अभी हाल ही में दो दिन पहले ही, ठीक है, एक जरदालू मैंगो की प्रजाति है उसको जीआई टैग दिया गया है, ये किस राज्य का है। जैसे जीआई टैग जो है, जीआई टैग जो है उस वस्तुओं को दिया जाता है जो विशेष एरिया में पैदा होती है और उनकी एक लगातार काफी समय से वहीं पर ही उत्पादन की जाती है। जैसे ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग, इसका जो हेडक्वार्टर है आपको चेन्नई में है। पहली बार किसी वस्तु को जीआई टैग 2004 में दिया गया था, वो थी दार्जिलिंग की चाय। अब यहां पर राइट आंसर दें कि अब जो जीआई टैग दिया गया है अभी रिसेंटली जरदालू मैंगो को कहां का है, तो राइट आंसर यहां पर दे रहे हैं सभी लोग बिहार। बिहार जरदालू मैंगो बिहार का है बेटा, चेक कर लेना, जीआई टैग दिया गया है, ठीक है, बिहार में जरदालू मैंगो है और ये इसको जीआई टैग दिया गया। दूसरी यदि प्रश्न की बात करूं, अभी हाल ही में एक ब्लैक राइस थे जिनको चखाओ राइस बोलते हैं, उनको भी जीआई टैग मिला था, वो कहां के थे? मणिपुर राज्य के। इसी प्रक्रम में आपको याद रखना है चखाओ टेराकोटा मिट्टी के खिलौने जो होते हैं उनको जीआई टैग दिया गया था। उत्तर प्रदेश को आपको पता है गोरखपुर के वो जीआई टैग की वस्तुएं थी। वहीं अभी हाल ही में, ठीक है, एक तौलिया रुमाल को जीआई टैग दिया गया था, वो तेलंगाना की थी। वहीं पर एक किदवई मिठाई नाम की पट्टी थी जिसको 2021 में जीआई टैग दिया गया, वो तमिलनाडु की थी। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी हाल ही में एक मोयरा बनाना, जो मोयरा बनाना था, केला था, उसको भी जीआई टैग दिया गया था, वो गोवा की थी। वहीं पर एक आपको पता है दल्ले खुरसनी एक मिर्च थी जिसकी कीमत चार सौ रुपए से ज्यादा किलो महंगी थी, वो सिक्किम की, उसको भी जीआई टैग दिया गया था। कुछ नई जो जीआई टैग वस्तुएं हैं जो मैंने आपको एक सांस में बोल दी, ठीक है।
हाँ शाही लीची, ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट, शाही लीची भी वहीं की है, मुंगेर में शायद होती है ना। अगला इंपॉर्टेंट 17 मई को अभी हाल ही में HIT कोविड ऐप जो है लॉन्च किया गया था, HIT कोविड ऐप, ठीक है। HIT मतलब होम का, होम इनिशिएटिव जो था आइसोलेशन को लेकर के कि आप घर पर ही रहें, HIT कोविड ऐप लॉन्च किया गया था। इस ऐप को लॉन्च करने वाला भारत का राज्य कौन सा है? राइट आंसर दे, HIT, ठीक है। होम में आइसोलेशन के लेकर के एक किट लॉन्च किया गया था, ऐप लॉन्च किया गया था होम आइसोलेशन को लेकर के। राइट आंसर दे, बहुत ही प्यारा सवाल है। HIT किट लॉन्च करने वाला या HIT app launch, Covid app launch करने वाला भारत का राज्य कौन सा है? जैसे कुछ कोविड पेशेंट है उनको मॉनिटरिंग करने के लिए, उनकी, उनको ख्याल रखने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया था। यह राज्य है आपका बिहार, ठीक है, बिहार याद रखना बेटा, बिहार। अभी हाल ही में एक क्वेश्चन और है बिहार के संदर्भ में कि भारत में पहली इथेनॉल पॉलिसी लागू करने वाला राज्य कौन सा, तो वो भी बिहार है, ठीक है। बिहार के आपको पता है सीएम नीतीश कुमार है और बिहार के गवर्नर हैं, उनका नाम आप लोग बताएं, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। राइट आंसर, मजा आने लगा अब तो मुझे बोर्ड में। राइट आंसर दें। अगला, आज मेरा तीसरा क्लास है ना सर डिजिटल बोर्ड पे, वाह, अब धीरे धीरे कंफर्ट हो जाऊंगा और दो चार क्लासों में। राइट आंसर दो। अगला प्यारा question, what is the rank of India, ठीक है, मतलब भारत की हमें रैंक बतानी है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, अभी हाल ही में world press freedom index last year, last month में रिलीज हुई थी। आप बताएं इसमें इंडिया की करंट रैंक कितनी है? बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं 142। अच्छा, यदि मैं आपसे प्रश्न कर दूं, अभी हाल ही में चर्चा में है जेंडर गैप इंडेक्स और उसमें भारत की रैंक कितनी है जेंडर गैप में, ठीक है। यदि आपसे प्रश्न कर दूं कि भारत में जेंडर गैप इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, जेंडर गैप इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, राइट आंसर दें इंडेक्स में, राइट आंसर दे, बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपसे यहां पर प्रश्न कर दूं एक छोटा सा और, अभी हाल ही में ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स जो है उसमें भारत की रैंक क्या है, ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, राइट आंसर दें, राइट आंसर दें। ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, प्लीज दोनों का आंसर दें। बिल्कुल सही, यहां पर हैप्पीनेस में जो है वो भारत की रैंक एक सौ उनतालीस है, ये क्रम से बता रहा हूं, ठीक है। और यहां पर जेंडर गैप में क्या है, 140 है। और यदि आपसे कहा जाए यहां पर प्रेस फ्रीडम में तो 142 है, ठीक है साहब, याद रखोगे। और यदि मैं कह दूं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, प्लीज कमेंट में आंसर दें। एचडीआई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, तो वो भी आप बता दें यहां पर, वो भी इंपॉर्टेंट है एचडीआई। अरे भाई अमर सेन और आपको चर्चा में ही रहते हैं। एचडीआई में भारत की रैंक क्या है, ये राइट आंसर दें। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में बिल्कुल सही 131। बेटा 120 किसमें है, 131। तो ये देखो कुछ आसपास रैंक हैं तो उनको मैंने बता दिया। और एक तो हेनली पासपोर्ट इंडेक्स है, वो भी चर्चा में रहती है, उसमें भारत की रैंक क्या है, प्लीज बताएं, ठीक है। अगला पैरा प्रश्न, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स, बिल्कुल सही, हाँ बिल्कुल सही, महबूब उल हक साहब, मुकेश बाबू बिल्कुल सही, अमर सेन, ठीक है बिल्कुल सही। हेनली पासपोर्ट में 85 है बेटा, 85 है, जापान उसमें टॉप किया था। अगला प्यारा प्रश्न, राइट आंसर दें। अभी हाल ही में, अभी हाल ही में एक भारतीय एक्टर हैं जिनको गोल्डन वीजा मिला है, एक एक्टर हैं, ठीक है। Which of the following actor has got golden visa UAE? UAE के बारे में आप लोग जानते हैं, यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है। आपको पता है यूनाइटेड अरब अमीरात की जो कैपिटल है उसका नाम है अबू धाबी, और यहाँ का एक महत्वपूर्ण शहर है जिसका नाम है दुबई। जैसे वो गाना नहीं आता, अच्छा मुझे वो कहें दिला दूं तो जो बुर्ज खलीफा, ठीक है। तो यहां पर आपको बताना है यूएई का अभी हाल ही में गोल्डन वीजा दिया गया है, किस एक एक्टर को दिया गया है? राइट आंसर दें। बड़े ही फेमस एक्टर हैं ये, ठीक है, और ये अपनी कला के अलावा और भी इनके व्यक्तित्व हैं और उन व्यक्तित्वों की वजह से ये जाने जाते हैं, <clears throat> कुछ विशेष व्यक्तित्व से ये ताल्लुकात रखते हैं, ठीक है, क्लियर। तो ये इनका नाम है संजय दत्त, इनके व्यक्तित्व की वजह से ये जाने जाते हैं, लेकिन वो दौर था जब उस व्यक्तित्व में लोग जीते थे, इनके अपनी एक पर्सनालिटी थी, लेकिन उसको लेकर के अब लोग इतना ज्यादा पसंद नहीं कर रहे हैं। राइट आंसर दें। अगला प्यारा प्रश्न यहां पर, ठीक है, with which firm has Google launch international money transfer partnership. अभी आपने देखा कि गूगल से आप जो पैसा ट्रांसफर करते हैं तो फोन पे से आप पैसे को इस अकाउंट से उस अकाउंट में बड़ी आसानी से उपलब्ध करा सकते हैं। उसी प्रकार से गूगल ने एक इनिशिएटिव लॉन्च कर रहा है कि आप ग्लोबल फाइनेंसिंग को लेकर के जो ग्लोबल जो है मनी ट्रांसफर आसानी से हो सके, और ये किस फर्म के साथ अभी हाल ही में टाई अप कर रहा है, गूगल जो है लॉन्च कर रहा है इंटरनेशनल मनी ट्रांसफर, और ये पहला है ऐसा इनिशिएटिव होगा जो मनी ट्रांसफर को ग्लोबल रूप से, ठीक है, बड़े आसानी से किया जा सके। तो ये मनी ट्रांसफर इनिशिएटिव किसके साथ लॉन्च कर रहा है? बिल्कुल राइट आंसर यहां पर वॉइस इन वेस्टर्न यूनियन, ठीक है, एक यूएसए की कंपनी है उसके साथ मिलकर के, एक यूएसए की कंपनी है वॉइस एंड वेस्टर्न यूनियन को कंपनी जो है इसके साथ मिलकर के ग्लोबल जो खास करके इंटरनेशनल मनी ट्रांसफर को लेकर के गूगल इनिशिएटिव ला रहा है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखना है, ठीक है। अगला important, who chaired the meet forty third GST council. अभी हाल ही में जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई, ठीक है, जून के महीने पर जीएसटी काउंसिल की जो मीटिंग हुई मई के महीने पर, सॉरी मई 2021 में लास्ट में हुई थी, शायद 28 मई या 29 मई को जीएसटी काउंसिल की जो मीटिंग हुई, इस 45वीं मीटिंग में, सॉरी 43वीं मीटिंग में, फोर्टी थर्ड मीटिंग में यहां पर अभी होस्ट करने वाले कौन थे? तो आपको यह पता है कि हमारी जो जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होती है उसको होस्ट करती है निर्मला सीतारमन, मतलब जो हमारे वित्त मंत्री होते हैं वही होस्ट करते हैं। दूसरा यहां पे प्रश्न है कि जो हमारी जीएसटी काउंसिल है इसका हमारे संविधान में कंपोजिशन की जो बात है किस आर्टिकल में आता है? जीएसटी काउंसिल जो है हमारे संविधान के किस आर्टिकल में इसकी कंपोजिशन की बात है? राइट आंसर दें, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। जीएसटी काउंसिल का जो कंपोजिशन है हमारे संविधान में, ठीक है, हमारे संविधान में किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है जीएसटी काउंसिल का कंपोजिशन? बिल्कुल सही सन्नी, वेरी गुड साइनी, ठीक है, थोड़ा फास्ट आंसर दिया करें। क्या ये लोग पहले आंसर दे सकते हैं? मुझे लगता है कि मैं इंतजार करता रहता हूं। 279 ए, ठीक है, आपको याद रखना है। 280 में क्या है, हमारे आर्टिकल 280 में वित्त आयोग है, वित्त आयोग फाइनेंस कमीशन है। वहीं 279 में एक आर्टिकल जस्ट पीछे जाएंगे और ए लगा देंगे, उसमें आपका जीएसटी काउंसिल का कंपोजिशन है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। अगला प्यारा प्रश्न, which of the following country has rank first in the global peace index 2021 report? अभी हाल ही में किस देश ने, ठीक है, ग्लोबल पीस इंडेक्स में, ठीक है, ग्लोबल पीस इंडेक्स में एक सौ, एक सौ तिरसठ देशों में टॉप स्थान हासिल किया है, जहां पर सबसे ज्यादा शांति है। तो बोल दो जहां पर शांति होगी, जहां पर बर्फ होगी तो शांति होगी, आदमी ठंडे होंगे, ठीक है, तो आइसलैंड, ठीक है, आइसलैंड जो है ये ग्लोबल पीस इंडेक्स जो है उसमें पहले स्थान पर है ग्लोबल पीस इंडेक्स में, जहां पर बर्फ है वहां पर शांति है, ठीक है, याद रखना। और इंडिया की रैंक क्या है, तो 120 इंडिया की रैंक है, ठीक है साहब। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भाई जो आदमी ठंडे बर्फ में रहेगा तो कितना लड़ेगा, ऐसा नहीं होता, लड़ाई झगड़े तो अलग जगह की बात है। Which state has launch Vayu Devta pension scheme? अभी हाल ही में किस देव, किस राज्य ने वायु देवता पेंशन स्कीम लॉन्च की है? Vayu Devta pension scheme on the oxygen van scheme recently, अभी हाल ही में वायु देवता पेंशन स्कीम लॉन्च की, किसने लॉन्च की है? राइट आंसर दें। वायु देवता पेंशन स्कीम लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? ऑक्सीवैन, ठीक है। मैं बताऊं इतना रेड कलर से लिख रहा हूं, ये पिंक दिख रहा है, मुझे भी ये पिंक दिखा रहा है, हद कर रहा है ये। राइट आंसर दो, बिल्कुल सही, हरियाणा, ठीक है, हरियाणा, ठीक है, याद रखना हरियाणा ने इस खास करके वायु देवता पेंशन स्कीम लॉन्च की है एंड ऑक्सीवैन खास करके स्कीम लॉन्च की है। अगला important, what is the theme of world environment day? World environment day की जो थीम है 2021 में वो क्या है? राइट आंसर दें, उम्मीद करता हूं इस प्रश्न का सही उत्तर देंगे। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की जो थीम है 100% इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो आपको पता है जून 5 को एवरी ईयर फिफ्थ जून को सेलिब्रेट किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है फिफ्थ जून। स्टॉकहोम जो है आपकी कॉन्फ्रेंस है उसके बाद ये मनाया जाना शुरू हुआ था, 72 में तय हुआ था, आपको याद रखना है, ठीक है। इस बार की थीम क्या है? थीम क्या है? थीम बताएं आप लोग यार, ये बताओ कि ये जो थीम है रिस्टोर एनवायरनमेंट है ना, रिस्टोर एनवायरनमेंट, आप लोग इतना भावुक क्यों हो रहे हैं? आप लोग अच्छा तुक्का बढ़िया मारने की कोशिश करते हैं। रिस्टोर एनवायरनमेंट, कितने लोग ए बोल रहे हैं, कितने लोग सी बोल रहे हैं? सी सही है, रिस्टोर एनवायरनमेंट है इस बार की थीम। देखो यहां पर ये पुरानी थीम है, देखो यहां पर इस बार की थीम जो है ये है। साथ ही साथ यहां पर याद रखना, यदि आपको मिलता है रिस्टोर इकोसिस्टम तो इस बार की थीम करेक्ट है, ए इसका सही आंसर है, ठीक है, ए इसका सही आंसर है। अगला प्यारा प्रश्न यहां पर ध्यान दें, रिस्टोर इकोसिस्टम भी ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट, ठीक है, अगला important, who took over as the president of confirm of Indian industry in May 2021। अभी हाल ही में देखो ये आपका सीआई, ठीक है, सीआईआई जो होता है आपको पता है एक संगठन है जो कि एक तरीके से नॉन गवर्नमेंटल, ठीक है, बिजनेस फोरम है, ठीक है, सीआईआई जैसे आपने सुना होगा कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, ठीक है, ये चर्चा में रहता है 1800, याद रखना ये बहुत ही पुराना एक बिजनेसमैन का ग्रुप है और 1895 में बना था। इसका हेडक्वार्टर जो है दिल्ली है। अभी हाल ही में इसके प्रेसिडेंट बनाए गए, उनका नाम बताएं। अभी हाल ही में इसके प्रेसिडेंट बनाए गए हैं, ठीक है, कॉन्फेडरेशन, ठीक है, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के, और इसका हेडक्वार्टर दिल्ली है, कौन बनाए गए हैं? राइट आंसर देना, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल सही, टीवी नरेंद्रन, ठीक है, टीवी नरेंद्रन। और ये जो खास करके जो बिजनेसमैन होते हैं, जो खास करके उनका एक फोरम है, ठीक है, एक इंडियन इंडस्ट्री का एक ग्रुप है, ठीक है, नॉन गवर्नमेंटल बिजनेस फोरम के रूप में जाना जाता है। अच्छा, एक और संगठन है, यदि आपसे पूछूं फिक्की, यहां पर आप लोग राइट आंसर देंगे, फिक्की के हेड कौन है बेटा, ये भी चर्चा में रहते हैं। फेडरेशन ऑफ जो इंडस्ट्री चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, और ये भी एक फिक्की एक ग्रुप है। ये कब बनाया गया था? 1927 में गांधी जी ने कहा था घनश्याम दास बिरला जी को, तब बनाया गया था। इसका भी हेडक्वार्टर दिल्ली है। अच्छा, फिक्की के हेड कौन है, कोई बताएगा? कोई बताएगा? शंकर करके कोई नाम लिख रहा है? नहीं नहीं, रविशंकर नहीं है। फिक्की के हेड कौन है? फिक्की जो है रविशंकर नहीं है, सही से नाम बताओ, Uday Shankar, very good, Uday Shankar, very good, ठीक है, उदय शंकर है। इस फिक्की के संगठन के हेड कौन है? उदय शंकर। सीआईआई के हेड कौन है? तो टीवी नरेंद्रन, ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट, ठीक है, the headquarter of Boao forum. अभी जैसे हाल ही में चर्चा में रहता है पूरी दुनिया में एक फोरम जिसको आप लोग जानते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, उसी को टक्कर देने के लिए ये फोरम बनाया गया, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर आपको पता ही है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग जनवरी के माह पर होती है, हर साल होती है, ठीक है। और ये एक एनजीओ के रूप में काम करती है। इसका हेडक्वार्टर दावोस जो है, कोलोगनी इसका हेडक्वार्टर है, दावोस मीटिंग के लिए जाना था। इसी को टक्कर देने के लिए एक बोआओ फोरम बनाई गई। बोआओ फोरम जो है एशिया की फोरम है, और ये इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहां पर है, लोकेटेड कहां पर है? तो आप बोलना चाइना पे, अभी हाल ही में मीटिंग हुई है। बोआओ फोरम जो है वो चाइना के द्वारा बनाई गई है और उसी रूप में काम करती है जिस हिसाब से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम काम करती है। तो बोआओ फोरम यदि पूछा जाएगा इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, 2001 में बनी थी, कहां हेडक्वार्टर है, 2001 में बनी है। और ये आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 1971 में बनी थी, ठीक है, ये 2001 में बनी है। बोआओ फोरम कब बना? 2001 में बना, ठीक है। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 1971 में बना। इसी को टक्कर देने के लिए, इसी के तरीके मॉडल को पेश करने के लिए इन्होंने चाइना वाले तो करते ही नकल टिप्पू लोग हैं। अगला important question, who has sworn in in as the first female president of Tanzania. अभी हाल ही में कौन सी वो महिला है जिन्होंने तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति होने का खिताब हासिल किया है? राइट आंसर दें।
हाँ हाँ चाइना के शी जिनपिंग साहब हैं। अच्छा चाइना के प्रधानमंत्री का नाम कोई बताएगा? ली लियांग, ठीक है, बिल्कुल याद रखना। अगला इंपॉर्टेंट यहां पर याद रखना, तो सामिया सुलुहु हसन। और तंजानिया की लोकेशन आपको पता है, तंजानिया की कैपिटल कोई बताएगा? तंजानिया एक महत्वपूर्ण देश है, अफ्रीकी कंट्री की राजधानियां पूछी जाती हैं, जैसे तंजानिया, युगांडा का जैसे लास्ट ईयर पूछा गया था। आप लोग बताएं इसकी कैपिटल क्या है, तो कोई भी बताए। डोडोमा कोई लिख रहा है? हाँ कोई भी लिख रहा है? हाँ, मूंगफली जो है वो गए, मूंगफली जो थे यहाँ के पूर्व राष्ट्रपति थे, उनका निधन हो गया और पहली महिला जो है सामिया सुलुहु हसन को नियुक्त किया गया है। याद रखना इंपॉर्टेंट है, डोडोमा यहाँ की कैपिटल है, डोडोमा यहाँ की कैपिटल है। अच्छा, तंजानिया एक इंपॉर्टेंट अफ्रीकी देश है, पहली बात जानो यहाँ पर डोडोमा। और इस अफ्रीकी कंट्री की एक विशेषता है कि एक महत्वपूर्ण लेक यहां पर पड़ती है जिसका नाम है लेक विक्टोरिया, ठीक है। यदि आपसे कहा जाए लेक विक्टोरिया किसी सबसे ज्यादा बाउंड्री तंजानिया से लगती है, लेक विक्टोरिया, और आपको बता दें तीन देशों से इसकी बाउंड्री लगती है। और लेक विक्टोरिया की विशेषता क्या है कि जो पृथ्वी जो काटने वाली जीरो डिग्री, जो जीरो डिग्री जो आपका यहां पर इक्वेटर लाइन है, ठीक है, जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में काटती है इक्वेटर लाइन, वो यहीं से होकर के गुजरी है। और ये कौन सी लेक है? विक्टोरिया लेक है। याद रखना, लेक विक्टोरिया तंजानिया, युगांडा और केन्या की बाउंड्री में पड़ती है, जिसको हम लोग कूट नाम की ट्रिक से जानते हैं। विक्टोरिया फॉल भी आपका अफ्रीका में पड़ता है, विक्टोरिया लेक भी यहाँ पे पड़ता है, ठीक है। विक्टोरिया फॉल भी आपका यहीं पर पड़ता है, अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है। और अफ्रीका महाद्वीप का ये महत्वपूर्ण देश है और डोडोमा इसकी वो है, ठीक है। और याद रखना यहाँ पर ये लौंग उत्पादन के लिए भी बहुत ज्यादा जाना जाता है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न, अभी हाल ही में भारत के दुनिया का वो पहला देश या पहला एशियन कंट्री है जिसने एशियन कंट्री, यहां पर एशिया का कंट्री है, पर दुनिया का पहला देश वो बताना होगा आपको, ठीक है, जिसने अभी हाल ही में एक लोनलीनेस मिनिस्टर अपॉइंट किया कि मैं साहब अकेले हूं, मेरा साथ देने के लिए आप आएंगे, मेरी शादी कराएंगे। यदि कोई अकेलेपन में बड़ा परेशान है, ठीक है, थोड़ा सा लोनलीनेस महसूस कर रहा है, तो मंत्री महोदय को फोन कर दे कि मंत्री जी क्या आप अवेलेबल हैं, आज मुझे आपसे रात भर बैठ करके बातें कर रही हैं, मेरा इरादा ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ बात ही करेंगे, ठीक है, स्नेह प्रेम नहीं बांटेंगे, और मैं चाहता हूं कि आप आ जाइए। ऐसे मंत्री होने चाहिए भारत में भी, ठीक है। तो ऐसा मंत्री बनाने वाला एशियन कंट्री कौन सा है पहला, तो आपको याद रखना है जापान है। वैसे देश में ऐसा कौन सा देश है जहां पर लोनलीनेस के मिनिस्टर बनाए गए हैं? अब भाई जो मिनिस्टर होता है, जैसे मान लीजिए आप पेट्रोलियम मिनिस्टर होता है, उससे आप पेट्रोल की शिकायतें करते हैं, ठीक है, मैं स्वास्थ्य मंत्री होता है, आप स्वास्थ्य सेवाओं की बात करते हैं। यहाँ पर अकेलेपन का मंत्री है तो आप जाकर यही समस्याएं बताएंगे ना। और ये दुनिया का पहला देश कौन था, तो पहला देश था यूके, इस, ठीक है। और जो अकेलेपन का मिनिस्ट्री बनाया था यूनाइटेड किंगडम दुनिया का पहला ऐसा देश है जिन्होंने लोनलीनेस को लेकर के, अकेलेपन को लेकर के मंत्री नियुक्त किया था। इन समस्याओं का हल निकाले, इन समस्याओं को जनता की जो है खत्म करे, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न, ठीक है, ग्लोबल जो यहां पे याद रखना लिवेबिलिटी इंडेक्स जो है, जो खास करके रहने के लिए जो इंडेक्स है, और इस इंडेक्स को जारी कौन करता है, और दुनिया का 140 शहर की लिस्ट आई है, उसमें भारत का कोई शहर अभी नहीं मिल रहा है, मैंने चेक किया था। ग्लोबल लिवेबिलिटी जो इंडेक्स है, मतलब रहने के लिए जो ग्लोबल है, खास करके कोरोना वायरस के दौरान सबसे ज्यादा हालात खराब हुए हैं, लेकिन फिर भी उन देशों में रहा जाए, उन शहरों में रहा जाए तो काफी अच्छा रहेगा। तो पहला जो शहर है न्यूजीलैंड का ऑकलैंड, और इसको जारी करता है इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट, ठीक है। लिवरेबिलिटी इंडेक्स जो जारी करने वाला संस्थान है, तो आपको याद रखना है यहां पर, ठीक है, इकोनॉमिक्स, ठीक है, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूडी यूनिट जो है ये सिडनी बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, इसके द्वारा ये जारी किया जाता है। और ऑकलैंड जो है वो दुनिया का सबसे अभी भी सुखद एहसास देने वाला शहर है, ठीक है, इस महामारी के दौरान भी। अगला इंपॉर्टेंट ऑकलैंड। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट जून महीने के आपके डे हैं जो आपको दिख रहे होंगे बहुत ही क्लियर। मैं जून महीने के डे सिर्फ आपको पढ़ करके चला जाऊंगा, रिवीजन करा दूंगा, ठीक है साहब, चलेगा। तो कुछ हम पढ़ भी लेते हैं। और Unacademy ज्वाइन करते समय आपको भूलना नहीं है रेफरल कोड G10 अप्लाई करना। मैं आशा करता हूं और उम्मीद भी करता हूं, ठीक है, आशा और उम्मीद दोनों है कि आप अप्लाई करेंगे रेफरल कोड G10। और G10 कोड आपको क्या देगा, यहां पर ध्यान दें, ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट देगा। और Unacademy में यदि आप G10 कोड के साथ जुड़ते हैं तो आप जीत भी सुनिश्चित कर पाएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यदि आप G10 कोड लगाते हैं, फिल करते हैं, यहां पर मुझे पढ़ाना है, ठीक है, तो ऐसे ध्यान दें, G10 ये मेरा रेफरल कोड है और यदि आप इसको अप्लाई करते हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सिर्फ आप मेरी ही क्लास देखेंगे, आप सभी एजुकेटर की A to Z class access कर सकते हैं, ठीक है, चाहे SSC हो, bank हो, रेलवे हो, यूपीएससी, हर जगह मैक्सिमम डिस्काउंट आपको इस कोड के द्वारा मिलेगा। आप अप्लाई करके देख लें। साथ ही साथ इस समय यदि आप Unacademy ज्वाइन करते हैं, खास करके SSC कैटेगरी में, और आप इस कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको वन ईयर पर फोर मंथ और टू ईयर पे भी फोर मंथ आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। साथ ही साथ यहां पर आपको पच्चीस सौ रुपए की कीमत के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मिलेंगे। तो लगभग सात हजार रुपए में आपको इतनी ज्यादा संख्या में सत्तर से ज्यादा एजुकेटर आपकी तैयारी को आसान बना रहे होंगे। तो जुड़े हैं इस कोड के साथ, हमारे साथ, और अपनी तैयारी को बनाएं बेहद आसान। राइट आंसर यहां पर आप आंसर नहीं देना है, मुझे आपको पढ़ाना है। चलिएगा एक मिनट में कमेंट देख लूं आप लोगों के। चलिएगा एक बार सुन लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जून के डे सबसे इंपॉर्टेंट, फर्स्ट जून को कौन सा डे होता है? ओहो ये क्या हो गया, फर्स्ट जून को कौन सा डे होता है? हर साल एक जून को कौन सा डे होता है? तो आपको याद रखना है ग्लोबल मिल्क डे, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ग्लोबल मिल्क डे, ठीक है। और वही ग्लोबल आपका पेरेंट्स डे होता है। सेकेंड जून को क्या होता है? तो आपको याद रखना ये कोई ऐसा इंपॉर्टेंट डे नहीं है, जबकि इंटरनेशनल सेक्स वर्कर डे और तेलंगाना फॉर्मेशन डे होता है। थर्ड जून आपका याद रखना बाइसिकल डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। थर्ड जून इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं पूछा जाता कभी एग्जामों में, लेकिन आपको याद रखना ये फिफ्थ जून का डे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा एग्जाम में आता है, जिसको मैंने अभी हाल ही में आपको बताया है। ये निश्चित तौर पे आपके एग्जाम में आता है। और ये है आपका world environment day. World environment day जो है ये हर साल आपके एग्जाम में आता है और कब मनाया जाता है? हर साल फिफ्थ जून को सेलिब्रेट किया जाता है। वहीं पर आपको याद रखना एक इंपॉर्टेंट डे है जो कि आपको याद रखना एट जून का डे, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये निश्चित तौर पे आपके एग्जाम में आता है, वर्ल्ड ओशियन डे। और इसी दिन आपका ब्रेन ट्यूमर डे भी सेलिब्रेट किया जाता है। साथ ही साथ बारह जून का दिन तो हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, खास करके बारह जून का जो दिन है ये बेहद ही खास है, क्योंकि world day against child labour, जो खास करके बच्चों को श्रम में लगाने के लिए जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनके लिए खिलाफ के लिए उनके खिलाफ है। और इस डे में खास करके लोगों को अवेयर किया जाता है कि आप बच्चों को चाइल्ड लेबर के रूप में वर्क ना करवाएं, ठीक है। तो ये आपको 12 जून का जो दिन है ये भी बेहद खास है। साथ ही साथ 14 जून का डे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी कई एग्जाम में को प्रश्न आता है, आपको याद रखना है वर्ल्ड, ठीक है, ब्लड डोनर डे, खास करके जो ब्लड है डोनर करना, ब्लड दान, दान करना, आप पता है कहा जाता है महादान। और अब ब्लड डोनर जो डे जो है वो 14 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। वहीं पर ये इतने इंपॉर्टेंट डे नहीं है, 15 जून 17 जून के आप देख सकते हैं, ठीक है। आपको 20 जून का जो डे है ये भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा रिफ्यूजी जो है बहुत ही बड़ी समस्या है, और 20 जून को रिफ्यूजियों को लेकर के विशेष दिन सेलिब्रेट किया जाता है। रिफ्यूजियों के सामने आ रही चुनौतियों को सामने रखा जाता है, लोगों को अवेयर किया जाता है, और रिफ्यूजियों को किस तरीके से हम शरणार्थियों की संख्या कम करें, जहां पर हैं उनको वहीं पर रखा जाए, उनकी उचित दशा और दिशा भी उनको दी जाए, ठीक है, इसलिए ये सेलिब्रेट किया जाता है। साथ ही साथ 21 जून को आपको पता है वर्ल्ड फादर डे भी सेलिब्रेट किया जाता है 21 जून को। और आपको बता दें ये एक महत्वपूर्ण डे है, ये पूछा जाता है, वैसे एवरी थर्ड संडे को सेलिब्रेट होता है, इस बार 21 को हुआ है। और यहां पर आपको पता है United Nation Public Service Day 23 जून को होता है, और वहीं पर आपको याद रखना है 23 जून को होता है। सिविल सर्विस डे जो भारत में होता है वो 21 मार्च को होता है। अगला इंपॉर्टेंट यहां पर एक 23 जून का डे है, पब्लिक डे, मैंने आपको बता दिया। और ये 23 जून को आपको याद रखना international day against drugs abuse, ठीक है, और आपका ट्रैफिकिंग, ठीक है, खास करके जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग है इनको सबको ये बैन करने के लिए डे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है साहब। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डे है जो जून के हैं, जैसे कि आपको कभी भूलने नहीं है, ठीक है। एक बार आप जरूर रिविजन कर लेंगे इस क्लास के बाद में। तो thank you so much all of you, आज के लिए इतना ही। इसी उत्साह और उमंग से अपने मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आप Unacademy एनरोल करते समय ये रेफरल कोड है और उस डायलॉग बॉक्स में आपको अप्लाई करते समय जी टेन अप्लाई करना है ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट पाने के लिए। साथ ही साथ जो अन्य फायदे हैं, जैसे कि आप इस समय Unacademy ज्वाइन कर रहे हैं, प्राइस बढ़ने वाले हैं 23 जून से, तो उसके पहले ही आप Unacademy एनरोल कर रहे हैं रेफरल कोड जी टेन के साथ, तो आपको मिलेगा ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट और हमारे साथ जुड़ने का मौका और अपनी तैयारी और अपने सपने को सुनिश्चित करने का मौका। तो जरूर जुड़ें हमारे साथ, अपनी तैयारी को बेहद आसान बनाएं। Thank you so much all of you, आज के लिए इतना ही। कल मिलता हूं इसी उत्साह और उमंग के साथ ठीक 12 बजे। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें। ठीक 12 बजे मैं यहीं पर डेली आपसे मुलाकात करूंगा। आज 9 बजे आपकी स्पेशल क्लास है मुकाबला, उसमें आना ना भूलें, और साथ ही साथ 10 बजे आपकी प्लस की क्लास है, उसको भी आप लोग जरूर ज्वाइन करें। Bye, take care, love you all. अपना ख्याल रखें, खुश रहें।